This channel does not promote or promotion any illegal activities. All content provided by this channel is meant only for educational purpose only.
Hello दोस्तों, स्वागत है आपके हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउथ की सुपरस्टार महेश बाबू की करियर की सबसे बड़ी मूवी जिसका नाम है sarileru neekevvaru. तो दोस्तों, अगर आप भी महेश बाबू के फ़ैन हो और अगर आप sarileru neekevvaru movie को देखना चाहते हो और साथ ही साथ इस मूवी को budget and box office collection को जानना चाहते हो तो इस वीडियो में अंत तक जरूर बने रहिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन दबाना नाम भी ना भूलिएगा। sarileru neekevvaru अनुवाद कोई भी आपसे मेल नहीं खा सकता है। एक 2020 की भारतीय तेलुगु भाषा की एक्शन कॉमेडी फ़िल्म है जिसे अनिल रविपुडी ने लिखा और निर्देशित किया है। यह त्रिविक्रम क्रिएशंस जी महेश बाबू की इंटरटेनमेंट और ए के इंटरटेनमेंट्स और के द्वारा निर्मित है। फ़िल्म में महेश बाबू, रश्मिका मंदाना और विजय शांति है, जबकि प्रकाश राज और राजेंद्र प्रसाद की सहायक भूमिकाएँ निभाती है। देवी श्री प्रसाद ने संगीत तैयार किया है, जबकि आर रत्नावेलु ने छायांकन संभाला है। उत्पादन 31 मई 2019 को हैदराबाद में शुरू हुई। शूटिंग की 5 जुलाई 2019 को कश्मीर में शुरू हुई और नवंबर 2019 की मध्य तक चली। फ़िल्म 11 जनवरी 2020 को संक्रांति के साथ दुनिया भर में बीस दो से पचास स्क्रीन पर रिलीज़ हुई। पचहत्तर करोड़ के बजट पर निर्मित रिलीज़ होने पर इसे अपनी हास्य प्रदर्शन, सिनेमैटोग्राफी और एक्शन दृश्यों के लिए प्रशंसा मिली, लेकिन आलोचना का उद्देश्य पटकथा, कहानी और अत्यधिक की लंबाई थी और फ़िल्म की व्यावसायिक रूप से सफल रही और फ़िल्म से आधी की कमाई की। एक से छियानवे करोड़, एक से छियानवे करोड़ दुनिया भर में बॉक्स ऑफ़िस पर ट्रेनिंग की पोर्टल के box office portal box office पर मोजो के अनुसार फ़िल्म ने दुनिया भर में मिलियन की कमाई की है। अजय कृष्णा भारतीय सेना की पैरा एस एफ़ में एक मेजर, जहाँ अजय नाम का एक अन्य व्यक्ति उनकी रेजिमेंट पैराशूट रेजिमेंट में शामिल होता है। बजाओ बचाव अभियान में गोलीबारी के दौरान अजय गंभीर रूप से घायल हो जाता है। अजय की ब्रिगेडियर की अजय कृष्णा और उनके सहयोगी शिव प्रसाद को यह खबर अजय के परिवार को यह सुनिश्चित करने के लिए भेजती है कि अजय की बहन की शादी की तैयारियों में बाधा न आए।
एक ट्रेन में कुरनूल के रास्ते में वे संस्कृति से मिलती है, जो एक चिड़चिड़ी हास्य लड़की है। संस्कृति अजय कृष्णा को देखती है और उसके प्यार में पड़ जाती है। वह आसमानिया के रूप से अजय को प्रभावित करने की कोशिश करती है, लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ। कुरनूल में विधायक येदुला नागेंद्र से बचने के लिए अजय की मां भारती अपने परिवार के साथ छिप गई। जब वे नागेंद्र के आदमियों के द्वारा पकड़े जाते हैं, जो उन्हें जान से मारने की धमकी देते हैं, तो अजय कृष्णा आते हैं और आदमियों को यह चेतावनी देते हुए पीटते हैं कि वह नागेंद्र के साथ भी वैसा ही व्यवहार करेंगे। नागेंद्र का मुख्य गुर्गा नागेंद्र को यह बात बताता है कि इस बीच भारती ने अजय कृष्णा को बताया कि उसने अपने भाई के बेटे की हत्या की योजना बनाने के लिए नागेंद्र के खिलाफ मामला दर्ज किया था, जिसे आत्महत्या के रूप में दिखाया गया था। जब नागेंद्र ने उसे केस वापस लेने की धमकी दी तो वह अपने ही बात पर अड़ी रही। नतीजतन भारती को परीक्षा के पेपर लीक करने के आरोप में कॉलेज से निलंबित कर दिया गया था। निलंबित कर दिया जाता है और उसकी बेटी की शादी टूट जाती है। अजय कृष्णा भारती साथ नागेंद्र के घर के लिए निकालते हैं और उसे चुनौती देते हैं कि यह कहते हुए कि वह उसे एक जिम्मेदार नागरिक में बदल देगा, उसे सभी सबूत लाने के बाद आत्मसमर्पण करवाएगा। अजय कृष्णा को पता चलता है कि नागेंद्र एक सरकारी अधिकारी रामकृष्णा के माध्यम से एक घोटाले की शामिल है, जिसने एक बैंक अधिकारी भारती भाई के बेटे के साथ मिलकर एक तकनीकी विशेषज्ञ की मदद से घोटाले को उजागर करने की कोशिश की, जो नागेंद्र की टेक्नोलॉजी की जिसकी स्थापना की गई थी में काम करता है। नागेंद्र के द्वारा अपने घोटाले चला रहा है। और उसी समय अजय कृष्णा ने उसी व्यक्ति के साथ करती है बेटी की शादी की फिर से व्यवस्था की। इस बीच की अजय को मृत्यु कर दिया जाता है और अजय कृष्णा शादी के बाद परिवार को सूचित कर रहा है। अपना अंतिम संस्कार करने के बाद अजय कृष्णा को और प्रसाद कश्मीर लौटने का फैसला करते हैं, जबकि अजय कृष्णा भी बीच बीच में संस्कृति का प्रस्ताव को स्वीकार कर लेती है। सबूत इकट्ठा करने के बावजूद अजय कृष्णा नागेंद्र को जेल में जाने से बचाते हैं, क्योंकि वह जेल से छूटने और अपनी भ्रष्ट की गतिविधियों को फिर से शुरू करने के लिए सहानुभूति का इस्तेमाल कर सकती है। इसके बजाय अजय कृष्णा नागेंद्र से कहती है कि उन्हें भारतीय सेना में नियुक्त किया गया है ताकि वे अनुशासित रहे और उसके बाद एक ईमानदार जीवन जी सके। तीन महीने बाद नागेंद्र एक सुधारित नेता है जो अनुशासन में विश्वास करता है और सभी का सम्मान करता है और अजय कृष्णा संस्कृति से शादी कर रहा है।
कई अटकलों के बाद महेश बाबू को sarileru neekevvaru नाम की फ़िल्म की मुख्य नाटक के नायक के रूप में घोषित किया गया था। फ़िल्म का उद्घाटन समारोह 31 मई 2019 को आयोजित किया गया था। रश्मिका मंदाना को महेश बाबू के साथ फ़िल्म में प्रमुख की महिला की भूमिका निभाने के लिए साइन किया गया था। इस फ़िल्म के लिए विजय शांति को साइन किया गया था कि जिसने तेरह साल बाद उनकी वापसी की तमन्ना को एक पार्टी गीत के लिए साइन किया गया था। यह फ़िल्म कई वर्षों के बाद फ़िल्मों में संगीता और बंदला की गणेश की वापसी की भी प्रतीक है। फ़िल्म पहला शेड्यूल 5 जुलाई से 20 जुलाई 2019 तक कश्मीर में शूट किया गया था। दूसरे शेड्यूल के लिए रामोजी फ़िल्म सिटी में 40 मिलियन की अनुमानित लागत से कोडारेड्डी ब्रोजो के एक ही प्रतिकृत सेट का निर्माण किया गया था। 8 नवंबर 2019 को केरल शेड्यूल के साथ फ़िल्म का टॉकी भाग समाप्त हो गया। और टॉकी भाग समाप्त हो गया। फ़िल्म की उपग्रह अधिकार जेमिनी टीवी को बेचे गए, जिसने 25 मार्च 2020 को उगादी की पूर्व संध्या पर पहली बार इसका प्रीमियर किया और अपनी पहली टेलीविज़न प्रीमियर फ़िल्म में तेईस चार की टीआरपी दर्ज की। फ़िल्म की डिजिटल अधिकार अमेज़न प्राइम वीडियो के द्वारा अधिग्रहित किए गए थे और 1 मार्च 2020 से स्ट्रीमिंग के लिए उपलब्ध कराए गए थे। फ़िल्म को डब किया गया है और 2020 में इवानुकु को सरियाना के आई इलुई के रूप में तमिल में रिलीज़ किया गया। तमिल संस्करण को तमिलनाडु के बीस दो सौ से अधिक सिनेमाघरों में रिलीज़ किया गया था। 15 अगस्त 2022 को सरिलेरू शीर्षक वाले हिंदी डब संस्करण के सीधा premiere Gold Mines TV channel पर किया गया था। फ़िल्म को कन्नड़ में मेजर अजय कृष्णा और मलयालम में कृष्णा के रूप में भी डब और रिलीज़ किया गया था। और टाइम्स ऑफ़ इंडिया की समीक्षक निशिता नयपति ने फ़िल्म को 35 स्टार रेट किए और कहा कि sarileru neekevvaru में निश्चित रूप से इसकी क्षण है, लेकिन अनिल रविपुडी की फूली हुई कथा जो बहुत कठिन प्रयास करती है। प्रदर्शनों पर नयापति ने कहा कि बाबू ने विजय शांति की भूमिका की सराहना करते हुए एक ऐसे व्यक्ति की भूमिका निभाने की अच्छा काम किया जो देश की सेवा करेगा, चुटकुले सुनाएगा और रक्षा करेगा। उसने महसूस किया कि डीएसपी की संगीत ठीक था और राम लक्ष्मण की कार्रवाई औसत थी, लेकिन रत्नावेलु की सिनेमैटोग्राफी दुर्भाग्य से सब पर वीएफएक्स की शॉट्स के द्वारा भारी पड़ गई। इंडियन टुडे की संपादक जाननी ने जाननी के ने फ़िल्म को 25 स्टार और लिखा, महेश बाबू की फ़िल्म पूरी तरह से निराशाजनक है। उसने कहा कि पटकथा अलग अलग कहानियों से भरी हुई है जो एक साथ मजबूर है। जाननी ने फ़िल्म में नकली बलात्कार के दोषियों की दोषियों को भी आलोचना की। बलात्कार के नकली दोषियों में नायिका की मां को शामिल करने की दुस्साहस को भुलाया जाना चाहिए, उन्होंने कहा। फ़र्स्ट पोस्ट की संपादक हेमंत कुमार ने फ़िल्म को तीन से पच्चीस पाँच स्टार रेटिंग दी और कहा, महेश बाबू ने अनिल रविपुडी की वीरता और कॉमेडी को बेहतरीन मिश्रण में इसे हिट किया। द इंडियन एक्सप्रेस के लिए एक समीक्षा में मनोज कुमार ने फ़िल्म को रेट किया, फ़िल्म को पैंतीस पाँच स्टार दिए और लिखा, Mahesh Babu science in mind की ब्रेडिंग पॉपकॉर्न फेयर सिफी ने फ़िल्म को पैंतीस दिया और इसे एक कमर्शियल एक्शन एंटरटेनर कहा। द हिंदू की संगीता देवी ने लिखा कि महेश बाबू की फ़िल्म आंशिक रूप से मनोरंजक मिश्रित बैग है, एक पूर्ण मनोरंजन की भूमिका में है। और गल्फ की न्यूज़ की नागार्जुन राव ने महसूस किया कि महेश बाबू के पास देने के लिए कुछ भी नहीं है और उद्धृत किया कि एक आर्मी मेजर की कहानी कथानक को खो देती है और बेहुदा कॉमेडी में बदल जाती है। रश्मिका के बारे में जितना कम कहा जाए उतना बेहतर है। महेश की दूषित और उसके मुहावरे नीकु अर्थम आटुंडा है। sarileru neekevvaru ने पहले दिन कुल छह सौ अस्सी मिलियन की कमाई की। कमाई की। दुनिया भर में महेश बाबू के पिछले सत्रह महर्षि पाँच सौ नब्बे मिलियन की सकल कमाई की उच्च पछाड़ की दिया। फ़िल्म ने तीन दिनों में एक मिलियन से और दस दिनों में दो मिलियन की कमाई की। पचास दिनों के चलने पर बाद फ़िल्म ने दुनिया भर के बॉक्स ऑफ़िस पर दो मिलियन से अधिक की कमाई की। सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली, सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली तेलुगु फ़िल्मों से एक बन गई। और तेलुगु भाषी के राज्यों आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में फ़िल्म ने पहले दिन तीन से सत्ताईस सात मिलियन का हिस्सा एकत्र किए। दस दिनों में तेलुगु राज्यों में एक अरब से सबसे से अधिक शेयर एकत्रित करना। यूएसएस के बॉक्स ऑफ़िस पर फ़िल्म ने प्रीमियर शो के माध्यम से सात सौ उनसठ एकत्र किए। पहले दिन फ़िल्म ने ऑस्ट्रेलियाई में दो सौ छत्तीस, सात सौ चौवन ऑस्ट्रेलियाई डॉलर, न्यूजीलैंड में बीस से सात सौ सत्तावन न्यूजीलैंड डॉलर और यूनाइटेड किंगडम में पचपन दो सौ चौंतीस पाउंड की कमाई की और दो दिनों में फ़िल्म ने संयुक्त राज्य अमेरिका में एक सौ इकतीस मिलियन अमेरिकी डॉलर की कमाई की। तीन दिनों में फ़िल्म ने कनाडा से चार से चौवन, चार से सत्तावन, यूएस से छः से चौबीस, नौ से चौहत्तर, ग्यारह से इक्यावन मिलियन और यूके से छः से उनासी, छः से इक्यावन मिलियन की कमाई की नौ दिनों में। फिल्म ने यूएस से मिलियन एक से बयालीस, इक्कीस मिलियन ऑस्ट्रेलिया से तीन से उनचालीस, दो से अड़सठ, एक से एक मिलियन यूके से छियानवे, दो से अठारह, आठ से अट्ठासी मिलियन और न्यूजीलैंड से पाँच से छियासठ, एक से छियासठ मिलियन की कमाई की और इसने संयुक्त राज्य अमेरिका में मिलियन को पार कर लिया। और त्रिमूर्तुलु और भारत आने नैनू के बाद महेश बाबू को करियर में मिलियन एकत्र करने वाली तीसरी फिल्म बन गई। और घट्टामनेनी महेश बाबू का जन्म 9 अगस्त उन्नीस सौ पचहत्तर को मद्रास, अब चेन्नई, तमिलनाडु, भारत में एक तेलुगु भाषी परिवार में हुआ था। वह रमेश बाबू प्रजापति और मंजुला के बाद और प्रियदर्शिनी से पहले तेलुगु अभिनेता कृष्णा और इंदिरा के पाँच बच्चों में से चौथे। उनका परिवार आंध्र प्रदेश के गुंटूर जिले की बुरीपलेम से है। बाबू ने अपना बचपन ही ज़्यादातर मद्रास में अपनी नानी दुर्गम्मा और अपने परिवार के बाकी लोगों के देखरेख में बिताया। उन्होंने सेंट बेनेडिक्ट की Anglo Indian higher secondary school Chennai में शिक्षा प्राप्त की थी। उन्होंने लोयोला कॉलेज चेन्नई से वाणिज्य में स्नातक की डिग्री प्राप्त की। उन्होंने कहा कि वह तेलुगु पढ़ने और लिखने में असमर्थ थे और अपनी फिल्मों को डबिंग चरण के दौरान उनकी निर्देशक के द्वारा दिए गए संवादों को याद करते थे। उन्नीस सौ निन्यानवे में बाबू ने के राघवेंद्र राव के द्वारा निर्देशित और प्रीति जिंटा की सह अभिनीत रोमांटिक कॉमेडी राजकुमारुडु के साथ मुख्य भूमिका के रूप में अपनी शुरुआत की। फिल्म व्यावसायिक के रूप से सफल रही और लोग उन्हें प्राण शीर्षक से बुलाने लगे। फिल्म को अस्सी स्क्रीनों में पचास दिन और चौवालीस स्क्रीनों में सौ दिनों तक चलाया गया था। राजकुमारुडु ने आंध्र प्रदेश से दस से इक्यावन करोड़ का हिस्सा एकत्र किए। इसे हिंदी में प्रिंस नंबर एक और तमिल में कथल की वेनिला के रूप में डब किया गया था। फिल्म को फिर से डब किया गया और जनवरी 2017 के दौरान इवान ओरिकु ओरुकु थुनिचलकरन के रूप में तमिल में नाटक के रूप से रिलीज किया गया था। अपनी प्रदर्शन के लिए उन्हें पुरुष प्रावधान के लिए नंदी पुरस्कार मिला। उन्होंने अगले वर्ष दो फिल्मों अभिनय किया, युवराजू और वामसी। बॉक्स ऑफिस पर उनके खराब प्रदर्शन के बाद उन्होंने कृष्णा वामसी की मुरारी 2001 में अभिनय किया। उन्होंने मुरारी को अपने करियर की एक महत्वपूर्ण फिल्म माना और इसमें उन्होंने जो मुख्य भूमिका निभाई वह उसकी पसंदीदा फिल्मों से एक थी। असफल सत्यापन मुरारी एक व्यावसायिक सफलता थी और उन्हें नंदी स्पेशल ज्यूरी पुरस्कार से सम्मानित किया गया। और सर्वश्रेष्ठ अभिनेता तेलुगु के लिए फिल्मफेयर पुरस्कार के लिए अपना अब पहले ही नामांकन के अलावा। हालाँकि उनकी 2002 की रिलीज़ डेक्कन डोंगा और बॉबी ने बॉक्स ऑफिस पर खराब प्रदर्शन किया। पूर्व में उनकी प्रदर्शन उन्हें अपना दूसरा नंदी स्पेशल जूरी की पुरस्कार दिलाया। और ही 2003 में बाबू की दो फ़िल्में रिलीज़ हुई, जिनमें से पहले गुणशेखर की आलोचना गुणशेखर की ओकाडू सह अभिनीत भूमिका चावल थी, जो बॉक्स ऑफिस पर 25-30 करोड़ की कमाई करने वाली साल की सबसे अधिक कमाई करने वाली तेलुगु फ़िल्म बन गई। उन्होंने फ़िल्म में अपनी प्रदर्शन के लिए अभिनेता तेलुगु के लिए अपना पहला फिल्म फेयर पुरस्कार जीता। अन्य रिलीज़ तेजा की निजाम निजाम सह अभिनीत रक्षिता थी। फ़िल्म को तेलुगु सिनेमा में डॉल्बी आई ई एक्स के सराउंड की सिस्टम शुरू करने के लिए जाना जाता है। हालाँकि फ़िल्म एक व्यावसायिक की विफलता थी। बाबू को फ़िल्म में उनकी प्रदर्शन के लिए समीक्षक से प्रशंसा मिली कि विजय लक्ष्मी ने उन्हें फ़िल्म की दूसरी छमाही देखने का एकमात्र के कारण बताया, जिसे उन्होंने प्रतिशोध की एक नियमित कहानी कहा। उन्होंने फ़िल्म में अपने प्रदर्शन के लिए अभिनेता के लिए अपना पहला नंदी पुरस्कार जीता। साथ ही अभिनीत तेलुगु के लिए फिल्म फेयर अवार्ड के लिए अपना तीसरा नामांकन भी जीता। 2004 में मंजुला ने अपनी अगली फ़िल्म नानी की निर्माण किया, जिसका निर्देशन एस सूर्या ने किया, जिसमें अमीषा पटेल ने अभिनय किया, जबकि इसके साथ शूट किया गए तमिल संस्करण न्यू के न्यू में एक अलग कलाकार की भूमिका व्यावसायिक रूप से सफल साबित हुई। नानी बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप रही। गैर प्राथमिक शोध की आवश्यकता उन्हें अपनी अगली फ़िल्म में उनकी प्रदर्शन के लिए तीसरा नंदी स्पेशल जूरी अवार्ड मिला। अर्जुन गुणशेखर के द्वारा निर्देशित और रमेश के द्वारा निर्मित उन्होंने त्रिविक्रम श्रीनिवास की अथाडु 2005 में सह अभिनीत तुषा कृष्णा में अभिनय करना चुना, जिसकी सीक्वल को 2002 में नानी और अर्जुन के निर्माण से पहले ही मजदूरी और अर्जुन के निर्माण से पहले मजदूरी दे दी गई थी और प्राथमिक की शोध। यह साल की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फ़िल्मों से एक बनकर उभरी। फ़िल्म बाबू के करियर के लिए प्रमुख ही बढ़ावा साबित हुई, क्योंकि उन्हें किराए की हत्यारों को भूमिका में अपने प्रदर्शन के लिए अभिनेता के लिए अपना दूसरी नंदी पुरस्कार प्राप्त करने के अलावा अभिनेता तेलुगु के लिए फिल्मफेयर पुरस्कार के लिए अपना चौथा नामांकन प्राप्त हुआ।
फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर 22 करोड़ का हिस्सा एकत्र किए ने इसे तीन से पच्चीस पाँच की रेटिंग दी और उल्लेख किया कि महेश बाबू पेशेवर हत्यारों के रूप में स्टाइलिश की और शानदार है। इसके बाद उन्होंने 2006 में फिल्म पोकिरी के लिए पुरी जगन्नाथ के साथ सहयोग किया कि जिसे जगन्नाथ और मंजुला ने संयुक्त रूप से निर्मित किया था। 10 करोड़ के बजट पर बनी छः महीने के भीतर शूट की गई। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर छियासठ करोड़ से अधिक की कमाई की और अपने रन के अंत तक अब तक की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली तेलुगु फिल्म बन गई। बेहतर शोध की आवश्यकता इसे दुबई में आयोजित सातवें आईफा पुरस्कारों में प्रदर्शित किया गया था। उन्हें अपने प्रदर्शन के लिए उच्च प्रशंसा मिली। द हिंदू की वाई सुनीता चौधरी ने कहा कि महेश का पोकिरी में प्रदर्शन उन्हें आसानी से एक स्टार की शीर्षक को पुनर्प्राप्त करने की अनुमति दी, जो देर से उनके संगीत करियर विकल्पों पर हावी हो गया। उन्होंने फिल्म में अपने प्रदर्शन के लिए अभिनेता तेलुगु के लिए अपना दूसरा फिल्मफेयर पुरस्कार जीता। उसी वर्ष त्रिशा की सह अभिनीत उनकी अगली फिल्म सैनिककुडु रिलीज हुई, लेकिन बहुत अधिक प्रचार के बावजूद यह बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप रही। और अगले वर्ष बाबू ने अमृता राव की सह अभिनीत फिल्म अतिथि में अभिनय किया, जिसे उनका तेलुगु डेब्यू हुआ। फिल्म का निर्माण महेश बाबू की भाई राम मिश्र ने किया था। यूटीवी मोशन पिक्चर्स ने फिल्म की वितरण अधिकारों को अठारह से पाँच करोड़ में हासिल कर लिया, जो इसका पहला तेलुगु फिल्म उगम बन गया। दो से आठ में बाबू ने त्रिविक्रम श्रीनिवास की द्वारा निर्देशित फिल्म जलसा के अली जलसा के लिए आवाज़ दी। अतिथि की रिहाई के बाद बाबू ने फिल्म में सात महीने का ब्रेक लिया। दो महीने बाद उन्होंने खालेजा पर हस्ताक्षर किए, लेकिन कई देरी के कारण ब्रेक को अनायास ही दो साल के लिए बढ़ा दिया गया। इसी दौरान बाबू की दादी और उनकी पत्नी नर्मदा के माता पिता का देहांत हो गया। कृष्णा बाबू के करियर को लेकर चिंतित थे, क्योंकि फिल्म की शूटिंग में इतने लंबे समय से देरी हो रही थी। गैर प्राथमिक की शोध और आवश्यकता रिलीज होने पर खलेज को आलोचकों से मिश्रित समीक्षाएं मिली और यह हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउथ की सुपरस्टार महेश बाबू की करियर की सबसे बड़ी मूवी जिसका नाम है sarileru neekevvaru. तो दोस्तों, अगर आप भी महेश बाबू के फ़ैन हो और अगर आप sarileru neekevvaru movie को देखना चाहते हो और साथ ही साथ इस मूवी को budget and box office collection को जानना चाहते हो तो इस वीडियो में अंत तक जरूर बने रहिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन दबाना नाम भी ना भूलिएगा। sarileru neekevvaru अनुवाद कोई भी आपसे मेल नहीं खा सकता है। एक 2020 की भारतीय तेलुगु भाषा की एक्शन कॉमेडी फ़िल्म है, जिसे अनिल रविपुडी ने लिखा और निर्देशित किया है। यह त्रिविक्रम क्रिएशंस जी महेश बाबू की इंटरटेनमेंट और ए के इंटरटेनमेंट्स और के द्वारा निर्मित है। फ़िल्म में महेश बाबू, रश्मिका मंदाना और विजय शांति है, जबकि प्रकाश राज और राजेंद्र प्रसाद की सहायक भूमिकाएँ निभाती है। देवी त्रिप्रसाद ने संगीत तैयार किया है, जबकि आर रत्नावेलु ने छायांकन संभाला है। उत्पादन 31 मई 2019 को हैदराबाद में शुरू हुई। शूटिंग की 5 जुलाई 2019 को कश्मीर में शुरू हुई और नवंबर 2019 की मध्य तक चली। फ़िल्म 11 जनवरी 2020 को संक्रांति के साथ दुनिया भर में बीस दो से पचास स्क्रीन पर रिलीज़ हुई। पचहत्तर करोड़ के बजट पर निर्मित रिलीज़ होने पर इसे अपनी हास्य प्रदर्शन, सिनेमैटोग्राफी और एक्शन दृश्यों के लिए प्रशंसा मिली, लेकिन आलोचना का उद्देश्य पटकथा, कहानी और अत्यधिक की लंबाई थी और फ़िल्म की व्यावसायिक रूप से सफल रही और फ़िल्म से अधिक की कमाई की। एक से छियानवे करोड़, एक से छियानवे करोड़ दुनिया भर में बॉक्स ऑफ़िस पर ट्रेनिंग की पोर्टल के box office, portal box office पर मोजो के अनुसार फ़िल्म ने दुनिया भर में मिलियन की कमाई की है। अजय कृष्णा भारतीय सेना की पैरा एस एफ़ में एक मेजर, जहाँ अजय नाम का एक अन्य व्यक्ति उनकी रेजिमेंट पैराशूट रेजिमेंट में शामिल होता है। बचाव बचाव अभियान में गोलीबारी के दौरान अजय गंभीर रूप से घायल हो जाता है। अजय की ब्रिगेडियर की अजय कृष्णा और उनके सहयोगी शिव प्रसाद को यह खबर अजय के परिवार को यह सुनिश्चित करने के लिए भेजती है कि अजय की बहन की शादी की तैयारियों में बाधा न आए। एक ट्रेन में कुरनूल के रास्ते में वे संस्कृति से मिलती है, जो एक चिड़चिड़ी हास्य लड़की है। संस्कृति अजय कृष्णा को देखती है और उसके प्यार में पड़ जाती है। वह आसमानिया के रूप से अजय को प्रभावित करने की कोशिश करती है, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं हुआ। कुरनूल में विधायक येदुला नागेंद्र से बचने के लिए अजय की मां भारती अपने परिवार के साथ छिप गई। जब वे नागेंद्र के आदमियों के द्वारा पकड़े जाते हैं, जो उन्हें जान से मारने की धमकी देते हैं, तो अजय कृष्णा आते हैं और आदमियों को यह चेतावनी देते हुए पीटते हैं कि वह नागेंद्र के साथ भी वैसा ही व्यवहार करेंगे। नागेंद्र का मुख्य गुरुंगा नागेंद्र को यह बात बताता है कि इस बीच भारती ने अजय कृष्णा को बताया कि उसने अपने भाई के बेटे की हत्या की योजना बनाने के लिए नागेंद्र के खिलाफ मामला दर्ज किया था, जिसे आत्महत्या के रूप में दिखाया गया था। जब नागेंद्र ने उसे केस वापस लेने की धमकी दी तो वह अपने ही बात पर अड़ी रही। नतीजतन भारती को परीक्षा के पेपर लीक करने के आरोप में कॉलेज से निलंबित कर दिया गया था। निलंबित कर दिया जाता है और उसकी बेटी की शादी टूट जाती है। अजय कृष्णा भारती साथ नागेंद्र के घर के लिए निकालते हैं और उसे चुनौती देते हैं कि यह कहते हुए कि वह उसे एक जिम्मेदार नागरिक में बदल देगा, उसे सभी सबूत लाने के बाद आत्मसमर्पण करवाएगा। अजय कृष्णा को पता चलता है कि नागेंद्र एक सरकारी अधिकारी रामकृष्णा के माध्यम से एक घोटाले की शामिल है, जिसने एक बैंक अधिकारी भारती भाई के बेटे के साथ मिलकर एक तकनीकी विशेषज्ञ की मदद से घोटाले को उजागर करने की कोशिश की, जो नागेंद्र की टेक्नोलॉजी की जिसकी स्थापना की गई थी में काम करता है। नागेंद्र के द्वारा अपने घोटाले चला रहा है। और उसी समय अजय कृष्णा ने उसी व्यक्ति के साथ करती है बेटी की शादी की फिर से व्यवस्था की। इस बीच की अजय को मृत्यु कर दिया जाता है और अजय कृष्णा शादी के बाद परिवार को सूचित कर रहा है। अपना अंतिम संस्कार करने के बाद अजय कृष्णा को और प्रसाद कश्मीर लौटने का फैसला करते हैं, जबकि अजय कृष्णा भी बीच बीच में संस्कृति का प्रस्ताव को स्वीकार कर लेती है। सबूत इकट्ठा करने के बावजूद अजय कृष्णा नागेंद्र को जेल में जाने से बचाते हैं, क्योंकि वह जेल से छूटने और अपनी भ्रष्ट की गतिविधियों को फिर से शुरू करने के लिए सहानुभूति का इस्तेमाल कर सकती है। इसके बजाय अजय कृष्णा नागेंद्र से कहती है कि उन्हें भारतीय सेना में नियुक्त किया गया है ताकि वे अनुशासित रहे और उसके बाद एक ईमानदार जीवन जी सके। तीन महीने बाद नागेंद्र एक सुधारित नेता है जो अनुशासन में विश्वास करता है और सभी का सम्मान करता है और अजय कृष्णा संस्कृति से शादी कर रहा है। कई अटकलों के बाद महेश बाबू को sarileru neekevvaru नाम की फिल्म की मुख्य नाटक के नायक के रूप में घोषित किया गया था। फिल्म का उद्घाटन समारोह 31 मई 2019 को आयोजित किया गया था। रश्मिका मंदाना को महेश बाबू के साथ फिल्म में प्रमुख की महिला की भूमिका निभाने के लिए साइन किया गया था। इस फिल्म के लिए विजय शांति को साइन किया गया था कि जिसने तेरह साल बाद उनकी वापसी की तमन्ना को एक पार्टी गीत के लिए साइन किया गया था। यह फिल्म कई वर्षों के बाद फिल्मों में संगीता और बंदला की गणेश की वापसी की भी प्रतीक है। फिल्म पहला शेड्यूल पाँच जुलाई से 20 जुलाई 2019 तक कश्मीर में शूट किया गया था। दूसरे शेड्यूल के लिए रामोजी फिल्म सिटी में 40 मिलियन की अनुमानित लागत से कोडारेडी ब्रोजो के एक ही प्रतिकृत सेट का निर्माण किया गया था।
8 नवंबर 2019 को केरल शेड्यूल के साथ फ़िल्म का टॉकी भाग समाप्त हो गया। और टॉकी भाग समाप्त हो गया। फ़िल्म की उपग्रह अधिकार जेमिनी टीवी को बेचे गए, जिसने 25 मार्च 2020 को उगादी की पूर्व संध्या पर पहली बार इसका प्रीमियर किया और अपनी पहली टेलीविज़न प्रीमियर फ़िल्म में तेईस चार की टीआरपी दर्ज की। फ़िल्म की डिजिटल अधिकार अमेज़न प्राइम वीडियो के द्वारा अधिग्रहित किए गए थे और 1 मार्च 2020 से स्ट्रीमिंग के लिए उपलब्ध कराए गए थे। फ़िल्म को डब किया गया है और 2020 में इवानुकु को सरियाना के आई इलुई के रूप में तमिल में रिलीज़ किया गया। तमिल संस्करण को तमिलनाडु के बीस दो सौ से अधिक सिनेमाघरों में रिलीज़ किया गया था। पंद्रह अगस्त 2022 को सरिलेरू शीर्षक वाले हिंदी डब संस्करण के सीधा premiere gold mines TV channel पर किया गया था। फ़िल्म को कन्नड़ में मेजर अजय कृष्णा और मलयालम में कृष्णा के रूप में भी डब और रिलीज़ किया गया था। और टाइम्स ऑफ़ इंडिया की समीक्षक निशिता नयपति ने फ़िल्म को 35 स्टार रेट किए और कहा कि sarileru neekevvaru में निश्चित रूप से इसकी क्षण है, लेकिन अनिल रविपुडी की फूली हुई कथा जो बहुत कठिन प्रयास करती है। प्रदर्शनों पर नयापति ने कहा कि बाबू ने विजय शांति की भूमिका की सराहना करते हुए एक ऐसे व्यक्ति की भूमिका निभाने की अच्छा काम किया जो देश की सेवा करेगा, चुटकुले सुनाएगा और रक्षा करेगा। उसने महसूस किया कि डीएसपी की संगीत ठीक था और राम लक्ष्मण की कार्रवाई औसत थी, लेकिन रत्नावेलु की सिनेमैटोग्राफी दुर्भाग्य से सब पर वीएफएक्स की शॉट्स के द्वारा भारी पड़ गई। इंडियन टुडे की संपादक जाननी ने जाननी के ने फ़िल्म को 25 स्टार और लिखा, महेश बाबू की फ़िल्म पूरी तरह से निराशाजनक है। उसने कहा कि पटकथा अलग अलग कहानियों से भरी हुई है जो एक साथ मजबूर है। जाननी ने फ़िल्म में नकली बलात्कार के दोषियों की दोषियों को भी आलोचना की। बलात्कार के नकली दोषियों में नायिका की मां को शामिल करने की दुस्साहस को भुलाया जाना चाहिए, उन्होंने कहा। फ़र्स्ट पोस्ट की संपादक हेमंत कुमार ने फ़िल्म को तीन से पच्चीस पाँच स्टार रेटिंग दी और कहा, महेश बाबू ने अनिल रविपुडी की वीरता और कॉमेडी को बेहतरीन मिश्रण में इसे हिट किया। द इंडियन एक्सप्रेस के लिए एक समीक्षा में मनोज कुमार ने फ़िल्म को रेट किया, फ़िल्म को पैंतीस पाँच स्टार दिए और लिखा, Mahesh Babu science in mind की ब्रेडिंग पॉपकॉर्न फेयर सिफी ने फ़िल्म को पैंतीस दिया और इसे एक कमर्शियल एक्शन एंटरटेनर कहा। द हिंदू की संगीता देवी ने लिखा कि महेश बाबू की फ़िल्म आंशिक रूप से मनोरंजक मिश्रित बैग है, एक पूर्ण मनोरंजन की भूमिका में है। और गल्फ की न्यूज़ की नागार्जुन राव ने महसूस किया कि महेश बाबू के पास देने के लिए कुछ भी नहीं है और उद्धृत किया कि एक आर्मी मेजर की कहानी कथानक को खो देती है और बेहुदा कॉमेडी में बदल जाती है। रश्मिका के बारे में जितना कम कहा जाए उतना बेहतर है। महेश की दूषित और उसके मुहावरे नीकु अर्थम आटुंडा है। sarileru neekevvaru ने पहले दिन कुल छह सौ अस्सी मिलियन की कमाई की। कमाई की। दुनिया भर में महेश बाबू के पिछले सर्वश्रेष्ठ महर्षि पाँच सौ नब्बे मिलियन की सकल कमाई की उच्च पछाड़ की दिया। फ़िल्म ने तीन दिनों में एक मिलियन से और दस दिनों में दो मिलियन की कमाई की। पचास दिनों के चलने पर बाद फ़िल्म ने दुनिया भर के बॉक्स ऑफ़िस पर दो मिलियन से अधिक की कमाई की। सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली, सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली तेलुगु फ़िल्मों से एक बन गई। और तेलुगु भाषी के राज्यों आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में फ़िल्म ने पहले दिन तीन से सत्ताईस सात मिलियन का हिस्सा एकत्र किए। दस दिनों में तेलुगु राज्यों में एक अरब से सबसे से अधिक शेयर एकत्रित करना। यूएसए के बॉक्स ऑफ़िस पर फ़िल्म ने प्रीमियर शो के माध्यम से सात सौ उनसठ एकत्र किए। पहले दिन फ़िल्म ने ऑस्ट्रेलियाई में दो सौ छत्तीस, सात सौ चौवन ऑस्ट्रेलियाई डॉलर, न्यूजीलैंड में बीस से सात सौ सत्तावन न्यूजीलैंड डॉलर और यूनाइटेड किंगडम में पचपन दो सौ चौंतीस पाउंड की कमाई की और दो दिनों में फ़िल्म ने संयुक्त राज्य अमेरिका में एक सौ इकतीस मिलियन अमेरिकी डॉलर की कमाई की। तीन दिनों में फ़िल्म ने कनाडा से चार से चौवन, चार से सत्तावन, यूएस से छः से चौबीस, नौ से चौहत्तर, ग्यारह से इक्यावन मिलियन और यूके से छः से उनासी, छः से इक्यावन मिलियन की कमाई की। नौ दिनों में फ़िल्म ने यूएस से मिलियन एक से बयालीस, इक्कीस मिलियन ऑस्ट्रेलिया से तीन से उनचालीस, दो से अड़सठ, एक से एक मिलियन यूके से छियानवे, दो से अठारह, आठ से अट्ठासी मिलियन और न्यूजीलैंड से पाँच से छियासठ, एक से छियासठ मिलियन की कमाई की और इसने संयुक्त राज्य अमेरिका में मिलियन को पार कर लिया। और त्रिमूर्तुलु और भारत आने नैनो के बाद महेश बाबू को करियर में मिलियन एकत्र करने वाली तीसरी फ़िल्म बन गई। और घट्टामनेनी महेश बाबू का जन्म 9 अगस्त उन्नीस सौ पचहत्तर को मद्रास, अब चेन्नई, तमिलनाडु, भारत में एक तेलुगु भाषी परिवार में हुआ था। वह रमेश बाबू प्रजापति और मंजुला के बाद और प्रियदर्शिनी से पहले तेलुगु अभिनेता कृष्णा और इंदिरा के पाँच बच्चों में से चौथे। उनका परिवार आंध्र प्रदेश के गुंटूर ज़िले की बुरीपलेम से है। बाबू ने अपना बचपन ही ज़्यादातर मद्रास में अपनी नानी दुर्गम्मा और अपने परिवार के बाकी लोगों के देखरेख में बिताया।
उन्होंने सेंट बेनेडिक्ट की Anglo Indian higher secondary school Chennai में शिक्षा प्राप्त की थी। उन्होंने लोयोला कॉलेज चेन्नई से वाणिज्य में स्नातक की डिग्री प्राप्त की। उन्होंने कहा कि वह तेलुगु पढ़ने और लिखने में असमर्थ थे और अपनी फिल्मों को डबिंग चरण के दौरान उनकी निर्देशक के द्वारा दिए गए शब्दों को याद करते थे। उन्नीस सौ निन्यानवे में बाबू ने के राघवेंद्र राव के द्वारा निर्देशित और प्रीति जिंटा की सह अभिनीत रोमांटिक कॉमेडी राजकुमारुडु के साथ मुख्य भूमिका के रूप में अपनी शुरुआत की। फिल्म व्यावसायिक के रूप से सफल रही और लोग उन्हें प्राण शीर्षक से बुलाने लगे। फिल्म को अस्सी स्क्रीनों में पचास दिन और चौवालीस स्क्रीनों में सौ दिनों तक चलाया गया था। राजकुमारुडु ने आंध्र प्रदेश से दस से इक्यावन करोड़ का हिस्सा एकत्र किए। इसे हिंदी में प्रिंस नंबर एक और तमिल में कथल की वेनिला के रूप में डब किया गया था। फिल्म को फिर से डब किया गया और जनवरी 2017 के दौरान इवान ओरिकु ओरुकु थुनी चलकरन के रूप में तमिल में नाटक के रूप से रिलीज किया गया था। अपनी प्रदर्शन के लिए उन्हें पुरुष प्रावधान के लिए नंदी पुरस्कार मिला। उन्होंने अगले वर्ष दो फिल्मों अभिनय किया, युवराजू और वामसी। बॉक्स ऑफिस पर उनके खराब प्रदर्शन के बाद उन्होंने कृष्णा वामसी की मुरारी 2001 में अभिनय किया। उन्होंने मुरारी को अपने करियर की एक महत्वपूर्ण फिल्म माना और इसमें उन्होंने जो मुख्य भूमिका निभाई वह उसकी पसंदीदा फिल्मों से एक थी। असफल सत्यापन मुरारी एक व्यावसायिक सफलता थी और उन्हें नंदी स्पेशल ज्यूरी पुरस्कार से सम्मानित किया गया। और सर्वश्रेष्ठ अभिनेता तेलुगु के लिए फिल्म फेयर पुरस्कार के लिए अपना अब पहले ही नामांकन के अलावा। हालांकि उनकी 2002 की रिलीज डॉकन डोंगा और बॉबी ने बॉक्स ऑफिस पर खराब प्रदर्शन किया। पूर्व में उनकी प्रदर्शन उन्हें अपना दूसरा नंदी स्पेशल ज्यूरी की पुरस्कार दिलाया। और ही 2003 में बाबू की दो फिल्मों रिलीज हुई, जिनमें से पहले गुणशेखर की आलोचना गुणशेखर की ओकाडू सह अभिनीत भूमिका चावल थी, जो बॉक्स ऑफिस पर 25-30 करोड़ की कमाई करने वाली साल की सबसे अधिक कमाई करने वाली तेलुगु फिल्म बन गई। उन्होंने फिल्म में अपनी प्रदर्शन के लिए अभिनेता तेलुगु के लिए अपना पहला फिल्म फेयर पुरस्कार जीता। अन्य रिलीज तेजा की निजाम निजाम सह अभिनीत रक्षिता थी। फिल्म को तेलुगु सिनेमा में डॉल्बी आई ई एक्स के सराउंड की सिस्टम शुरू करने के लिए जाना जाता है। हालांकि फिल्म एक व्यावसायिक की विफलता थी। बाबू को फिल्म में उनकी प्रदर्शन के लिए समीक्षक से प्रशंसा मिली कि विजय लक्ष्मी ने उन्हें फिल्म की दूसरी छमाही देखने का एकमात्र के कारण बताया, जिसे उन्होंने प्रतिशोध की एक नियमित कहानी कहा। उन्होंने फ़िल्म में अपने प्रदर्शन के लिए अभिनेता के लिए अपना पहला नंदी पुरस्कार जीता। साथ ही अभिनेता तेलुगु के लिए फ़िल्म फेयर अवार्ड के लिए अपना तीसरा नामांकन भी जीता। 2004 में मंजुला ने अपनी अगली फ़िल्म नानी की निर्माण किया, जिसका निर्देशन एस सूर्या ने किया, जिसमें अमीषा पटेल ने अभिनय किया, जबकि इसके साथ शूट किया गए तमिल संस्करण न्यू के न्यू में एक अलग कलाकार की भूमिका व्यावसायिक रूप से सफल साबित हुई। नानी बॉक्स ऑफ़िस पर फ्लॉप रही। गैर प्राथमिक शोध की आवश्यकता उन्हें अपनी अगली फ़िल्म में उनकी प्रदर्शन के लिए तीसरा नंदी स्पेशल जूरी अवार्ड मिला। अर्जुन गुणशेखर के द्वारा निर्देशित और रमेश के द्वारा निर्मित उन्होंने त्रिविक्रम श्रीनिवास की अथाडु 2005 में सह अभिनीत तुषा कृष्णा में अभिनय करना चुना, जिसकी सीक्वल को 2002 में नानी और अर्जुन के निर्माण से पहले ही मंजूरी और अर्जुन के निर्माण से पहले मंजूरी दे दी गई थी और प्राथमिक की शोध। यह साल की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फ़िल्मों से एक बनकर उभरी। फ़िल्म बाबू के करियर के लिए प्रमुख ही बढ़ावा साबित हुई, क्योंकि उन्हें किराए की हत्यारों को भूमिका में अपने प्रदर्शन के लिए अभिनेता के लिए अपना दूसरी नंदी पुरस्कार प्राप्त करने के अलावा अभिनेता तेलुगु के लिए फ़िल्म फेयर पुरस्कार के लिए अपना चौथा नामांकन प्राप्त हुआ। फ़िल्म ने बॉक्स ऑफ़िस पर 22 करोड़ का हिस्सा एकत्र किए ने इसे तीन से पच्चीस पाँच की रेटिंग दी और उल्लेख किया कि महेश बाबू पेशेवर हत्यारों के रूप में स्टाइलिश की और शानदार है। इसके बाद उन्होंने 2006 में फ़िल्म पोकिरी के लिए पुरी जगन्नाथ के साथ सहयोग किया कि जिसे जगन्नाथ और मंजुला ने संयुक्त रूप से निर्मित किया था। 10 करोड़ के बजट पर बनी छः महीने के भीतर शूट की गई। इस फ़िल्म ने बॉक्स ऑफ़िस पर छियासठ करोड़ से अधिक की कमाई की और अपने रन के अंत तक अब तक की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली तेलुगु फ़िल्म बन गई। बेहतर शोध की आवश्यकता इसे दुबई में आयोजित सातवें आईफा पुरस्कारों में प्रदर्शित किया गया था। उन्हें अपने प्रदर्शन के लिए उच्च प्रशंसा मिली। द हिंदू की वाई सुनीता चौधरी ने कहा कि महेश का पोकिरी में प्रदर्शन ने उन्हें आसानी से एक स्टार के शीर्षक को पुनर्प्राप्त करने की अनुमति दी, जो देर से उनके संगीत करियर विकल्पों पर हावी हो गया। उन्होंने फ़िल्म में अपने प्रदर्शन के लिए अभिनेता तेलुगु के लिए अपना दूसरा फ़िल्मफेयर पुरस्कार जीता। उसी वर्ष त्रिशा की सह अभिनीत उनकी अगली फ़िल्म सैनिककुडु रिलीज़ हुई, लेकिन बहुत अधिक प्रचार के बावजूद यह बॉक्स ऑफ़िस पर फ्लॉप रही।
और अगले वर्ष बाबू ने अमृता राव की सह अभिनीत फ़िल्म अतिथि में अभिनय किया, जिसे उनका तेलुगु डेब्यू हुआ। फ़िल्म का निर्माण महेश बाबू की भाई राम मिश्र ने किया था। यूटीवी मोशन पिक्चर्स ने फ़िल्म की वितरण अधिकारों को अठारह से पाँच करोड़ में हासिल कर लिया, जो इसका पहला तेलुगु फ़िल्म उगम बन गए। दो से आठ में बाबू ने त्रिविक्रम श्रीनिवास की द्वारा निर्देशित फ़िल्म जलसा के अली जलसा के लिए आवाज़ दी। अतिथि की रिहाई के बाद बाबू ने फ़िल्म में सात महीने का ब्रेक लिया। दो महीने बाद उन्होंने खालेजा पर हस्ताक्षर किए, लेकिन कई देरी के कारण ब्रेक को अनायास ही दो साल के लिए बढ़ा दिया गया। इसी दौरान बाबू की दादी और उनकी पत्नी नर्मदा के माता पिता का देहांत हो गया। कृष्णा बाबू के करियर को लेकर चिंतित थे, क्योंकि फ़िल्म की शूटिंग में इतने लंबे समय से देरी हो रही थी। गैर प्राथमिक किशोर और आवश्यकता रिलीज़ होने पर खलेज को आलोचकों से मिश्रित समीक्षाएँ मिली और यह हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउथ की सुपरस्टार महेश बाबू के करियर की सबसे बड़ी मूवी जिसका नाम है sarileru neekevvaru. तो दोस्तों, अगर आप भी महेश बाबू के फ़ैन हो और अगर आप sarileru neekevvaru movie को देखना चाहते हो और साथ ही साथ इस मूवी को budget and box office collection को जानना चाहते हो तो इस वीडियो में अंत तक ज़रूर बने रहिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन दबाना नाम भी ना भूलिएगा। sarileru neekevvaru अनुवाद कोई भी आपसे मेल नहीं खा सकता है। एक 2020 की भारतीय तेलुगु भाषा की एक्शन कॉमेडी फ़िल्म है, जिसे अनिल रविपुडी ने लिखा और निर्देशित किया है। यह त्रिविक्रम क्रिएशंस जी महेश बाबू की इंटरटेनमेंट और ए के इंटरटेनमेंट्स और के द्वारा निर्मित है। फ़िल्म में महेश बाबू, रश्मिका मंदाना और विजय शांति है, जबकि प्रकाश राज और राजेंद्र प्रसाद की सहायक भूमिकाएँ निभाती है। देवी श्री प्रसाद ने संगीत तैयार किया है, जबकि आर रत्नावेलु ने छायांकन संभाला है। उत्पादन 31 मई 2019 को हैदराबाद में शुरू हुई। शूटिंग की 5 जुलाई 2019 को कश्मीर में शुरू हुई और नवंबर 2019 की मध्य तक चली। फ़िल्म 11 जनवरी 2020 को संक्रांति के साथ दुनिया भर में बीस दो से पचास स्क्रीन पर रिलीज़ हुई। पचहत्तर करोड़ के बजट पर निर्मित रिलीज़ होने पर इसे अपनी हास्य प्रदर्शन, सिनेमैटोग्राफी और एक्शन दृश्यों के लिए प्रशंसा मिली, लेकिन आलोचना का उद्देश्य पटकथा, कहानी और अत्यधिक की लंबाई थी और फ़िल्म की व्यावसायिक रूप से सफल रही और फ़िल्म से अधिक की कमाई की।
एक से छियानवे करोड़, एक से छियानवे करोड़ दुनिया भर में बॉक्स ऑफिस पर ट्रेनिंग की पोर्टल के box office portal box office पर मोजो के अनुसार फिल्म ने दुनिया भर में मिलियन की कमाई की है। अजय कृष्णा भारतीय सेना की पैरा एस एफ में एक मेजर, जहां अजय नाम का एक अन्य व्यक्ति उनकी रेजिमेंट पैराशूट रेजिमेंट में शामिल होता है। बजाओ बचाव अभियान में गोलीबारी के दौरान अजय गंभीर रूप से घायल हो जाता है। अजय की ब्रिगेडियर की अजय कृष्णा और उनके सहयोगी शिव प्रसाद को यह खबर अजय के परिवार को यह सुनिश्चित करने के लिए भेजती है कि अजय की बहन की शादी की तैयारियों में बाधा न आए। एक ट्रेन में कुरनूल के रास्ते में वे संस्कृति से मिलती है, जो एक चिड़चिड़ी हास्य लड़की है। संस्कृति अजय कृष्णा को देखती है और उसके प्यार में पड़ जाती है। वह आसमानिया के रूप से अजय को प्रभावित करने की कोशिश करती है, लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ। कुरनूल में विधायक येदुला नागेंद्र से बचने के लिए अजय की मां भारती अपने परिवार के साथ छिप गई। जब वे नागेंद्र के आदमियों के द्वारा पकड़े जाते हैं जो उन्हें जान से मारने की धमकी देते हैं, तो अजय कृष्णा आते हैं और आदमियों को यह चेतावनी देते हुए पीटते हैं कि वह नागेंद्र के साथ भी वैसा ही व्यवहार करेंगे। नागेंद्र का मुख्य गुरुंगा नागेंद्र को यह बात बताता है कि इस बीच भारती ने अजय कृष्णा को बताया कि उसने अपने भाई के बेटे की हत्या की योजना बनाने के लिए नागेंद्र के खिलाफ मामला दर्ज किया था, जिसे आत्महत्या के रूप में दिखाया गया था। जब नागेंद्र ने उसे केस वापस लेने की धमकी दी तो वह अपने ही बात पर अड़ी रही। नतीजतन भारती को परीक्षा के पेपर लीक करने के आरोप में कॉलेज से निलंबित कर दिया गया था। निलंबित कर दिया जाता है और उसकी बेटी की शादी टूट जाती है। अजय कृष्णा भारती साथ नागेंद्र के घर के लिए निकालते हैं और उसे चुनौती देते हैं कि यह कहते हुए कि वह उसे एक जिम्मेदार नागरिक में बदल देगा, उसे सभी सबूत लाने के बाद आत्मसमर्पण करवाएगा। अजय कृष्णा को पता चलता है कि नागेंद्र एक सरकारी अधिकारी रामकृष्णा की माध्यम से एक घोटाले की शामिल है, जिसने एक बैंक अधिकारी भारती भाई के बेटे के साथ मिलकर एक तकनीकी विशेषज्ञ की मदद से घोटाले को उजागर करने की कोशिश की, जो नागेंद्र की टेक्नोलॉजी की जिसकी स्थापना की गई थी में काम करता है। नागेंद्र के द्वारा अपने घोटाले चला रहा है।
और उसी समय अजय कृष्णा ने उसी व्यक्ति के साथ करती है बेटी की शादी की फिर से व्यवस्था की। इस बीच की अजय को मृत्यु कर दिया जाता है और अजय कृष्णा शादी के बाद परिवार को सूचित कर रहा है। अपना अंतिम संस्कार करने के बाद अजय कृष्णा को और प्रसाद कश्मीर लौटने का फैसला करते हैं, जबकि अजय कृष्णा भी बीच बीच में संस्कृति का प्रस्ताव को स्वीकार कर लेती है। सबूत इकट्ठा करने के बावजूद अजय कृष्णा नागेंद्र को जेल में जाने से बचाते हैं, क्योंकि वह जेल से छूटने और अपनी भ्रष्ट की गतिविधियों को फिर से शुरू करने के लिए सहानुभूति का इस्तेमाल कर सकती है। इसके बजाय अजय कृष्णा नागेंद्र से कहती है कि उन्हें भारतीय सेना में नियुक्त किया गया है ताकि वे अनुशासित रहे और उसके बाद एक ईमानदार जीवन जी सके। तीन महीने बाद नागेंद्र एक सुधारित नेता है जो अनुशासन में विश्वास करता है और सभी का सम्मान करता है और अजय कृष्णा संस्कृति से शादी कर रहा है। कई अटकलों के बाद महेश बाबू को sarileru neekevvaru नाम की फ़िल्म की मुख्य नाटक के नायक के रूप में घोषित किया गया था। फ़िल्म का उद्घाटन समारोह 31 मई 2019 को आयोजित किया गया था। रश्मिका मंदाना को महेश बाबू के साथ फ़िल्म में प्रमुख की महिला की भूमिका निभाने के लिए साइन किया गया था। इस फ़िल्म के लिए विजय शांति को साइन किया गया था कि जिसने तेरह साल बाद उनकी वापसी की तमन्ना को एक पार्टी गीत के लिए साइन किया गया था। यह फ़िल्म कई वर्षों के बाद फ़िल्मों में संगीता और बंदला की गणेश की वापसी की भी प्रतीक है। फ़िल्म पहला शेड्यूल पाँच जुलाई से 20 जुलाई 2019 तक कश्मीर में शूट किया गया था। दूसरे शेड्यूल के लिए रामोजी फ़िल्म सिटी में 40 मिलियन की अनुमानित लागत से कोडारेड्डी बुरुजू के एक ही प्रतिकृत सेट का निर्माण किया गया था। 8 नवंबर 2019 को केरल शेड्यूल के साथ फ़िल्म का टॉकी भाग समाप्त हो गया। और टॉकी भाग समाप्त हो गया। फ़िल्म की उपग्रह अधिकार जेमिनी टीवी को बेचे गए, जिसने 25 मार्च 2020 को उगादी की पूर्व संध्या पर पहली बार इसका प्रीमियर किया और अपनी पहली टेलीविज़न प्रीमियर फ़िल्म में तेईस चार की टीआरपी दर्ज की। फ़िल्म की डिजिटल अधिकार अमेज़न प्राइम वीडियो के द्वारा अधिग्रहित किए गए थे और 1 मार्च 2020 से स्ट्रीमिंग के लिए उपलब्ध कराए गए थे। फ़िल्म को डब किया गया है और 2020 में इवानोकू को सरियाना के आई इलुई के रूप में तमिल में रिलीज़ किया गया। तमिल संस्करण को तमिलनाडु के बीस दो सौ से अधिक सिनेमाघरों में रिलीज़ किया गया था। पंद्रह अगस्त 2022 को सरिलेरू शीर्षक वाले हिंदी डब संस्करण के सीधा premiere Gold Mines TV channel पर किया गया था।
फ़िल्म को कन्नड़ में मेजर अजय कृष्णा और मलयालम में कृष्णा के रूप में भी डब और रिलीज़ किया गया था। और टाइम्स ऑफ़ इंडिया की समीक्षक निशिता नयपति ने फ़िल्म को 35 स्टार रेट किए और कहा कि sarileru neekevvaru में निश्चित रूप से इसकी क्षण है, लेकिन अनिल रविपुडी की फूली हुई कथा जो बहुत कठिन प्रयास करती है। प्रदर्शनों पर नयापति ने कहा कि बाबू ने विजय शांति की भूमिका की सराहना करते हुए एक ऐसे व्यक्ति की भूमिका निभाने की अच्छा काम किया जो देश की सेवा करेगा, चुटकुले सुनाएगा और रक्षा करेगा। उसने महसूस किया कि डीएसपी की संगीत ठीक था और राम लक्ष्मण की कार्रवाई औसत थी, लेकिन रत्नावेलु की सिनेमैटोग्राफी दुर्भाग्य से सब पर वीएफएक्स की शॉट्स के द्वारा भारी पड़ गई। इंडियन टुडे की संपादक जाननी ने जाननी के ने फ़िल्म को 25 स्टार और लिखा, महेश बाबू की फ़िल्म पूरी तरह से निराशाजनक है। उसने कहा कि पटकथा अलग अलग कहानियों से भरी हुई है जो एक साथ मजबूर है। जाननी ने फ़िल्म में नकली बलात्कार के दोषियों की दोषियों को भी आलोचना की। बलात्कार के नकली दोषियों में नायिका की मां को शामिल करने की दुस्साहस को भुलाया जाना चाहिए, उन्होंने कहा। फ़र्स्ट पोस्ट की संपादक हेमंत कुमार ने फ़िल्म को तीन से पच्चीस पाँच स्टार रेटिंग दी और कहा, महेश बाबू ने अनिल रविपुडी की वीरता और कॉमेडी को बेहतरीन मिश्रण में इसे हिट किया। द इंडियन एक्सप्रेस के लिए एक समीक्षा में मनोज कुमार ने फ़िल्म को रेट किया, फ़िल्म को पैंतीस पाँच स्टार दिए और लिखा, Mahesh Babu science in mind की ब्रेडिंग पॉपकॉर्न फेयर सिफी ने फ़िल्म को पैंतीस दिया और इसे एक कमर्शियल एक्शन एंटरटेनर कहा। द हिंदू की संगीता देवी ने लिखा कि महेश बाबू की फ़िल्म आंशिक रूप से मनोरंजक मिश्रित बैग है, एक पूर्ण मनोरंजन की भूमिका में है। और गल्फ की न्यूज़ की नागार्जुन राव ने महसूस किया कि महेश बाबू के पास देने के लिए कुछ भी नहीं है और उद्धृत किया कि एक आर्मी मेजर की कहानी कथानक को खो देती है और बेहुदा कॉमेडी में बदल जाती है। रश्मिका के बारे में जितना कम कहा जाए उतना बेहतर है। महेश की दूषित और उसके मुहावरे नीकु अर्थम आटुंडा है। sarileru neekevvaru ने पहले दिन कुल छह सौ अस्सी मिलियन की कमाई की। कमाई की। दुनिया भर में महेश बाबू के पिछले सर्वश्रेष्ठ महर्षि पाँच सौ नब्बे मिलियन की सकल कमाई की उच्च पछाड़ की दिया। फ़िल्म ने तीन दिनों में एक मिलियन से और दस दिनों में दो मिलियन की कमाई की। पचास दिनों के चलने पर बाद फ़िल्म ने दुनिया भर के बॉक्स ऑफ़िस पर दो मिलियन से अधिक की कमाई की। सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली, सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली तेलुगु फ़िल्मों से एक बन गई। और तेलुगु भाषी के राज्यों आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में फ़िल्म ने पहले दिन तीन से सत्ताईस सात मिलियन का हिस्सा एकत्र किए। दस दिनों में तेलुगु राज्यों में एक अरब से सबसे से अधिक शेयर एकत्रित करना। यूएसएस के बॉक्स ऑफ़िस पर फ़िल्म ने प्रीमियर शो के माध्यम से सात से उनसठ एकत्र किए। पहले दिन फ़िल्म ने ऑस्ट्रेलियाई में दो से छत्तीस, सात से चौवन ऑस्ट्रेलियाई डॉलर, न्यूजीलैंड में बीस से सात से सत्तावन न्यूजीलैंड डॉलर और यूनाइटेड किंगडम में पचपन दो से चौंतीस पाउंड की कमाई की और दो दिनों में फ़िल्म ने संयुक्त राज्य अमेरिका में एक से इकतीस मिलियन अमेरिकी डॉलर की कमाई की। तीन दिनों में फ़िल्म ने कनाडा से चार से चौवन, चार से सत्तावन, यूएस से छः से चौबीस, नौ से चौहत्तर, ग्यारह से इक्यावन मिलियन और यूके से छः से उनासी, छः से इक्यावन मिलियन की कमाई की। नौ दिनों में फ़िल्म ने यूएस से मिलियन एक से बयालीस, इक्कीस मिलियन ऑस्ट्रेलिया से तीन से उनचालीस, दो से अड़सठ, एक से एक मिलियन यूके से छियानवे, दो से अठारह, आठ से अट्ठासी मिलियन और न्यूजीलैंड से पाँच से छियासठ, एक से छियासठ मिलियन की कमाई की और इसने संयुक्त राज्य अमेरिका में मिलियन को पार कर लिया और त्रिमूर्तुलु और भारत आने नैनू के बाद महेश बाबू को करियर में मिलियन एकत्र करने वाली तीसरी फ़िल्म बन गई। और घट्टामनेनी महेश बाबू का जन्म 9 अगस्त उन्नीस सौ पचहत्तर को मद्रास, अब चेन्नई, तमिलनाडु, भारत में एक तेलुगु भाषी परिवार में हुआ था। वह रमेश बाबू प्रजापति और मंजुला के बाद और प्रियदर्शिनी से पहले तेलुगु अभिनेता कृष्णा और इंदिरा के पाँच बच्चों में से चौथे। उनका परिवार आंध्र प्रदेश के गुंटूर ज़िले की बुरीपलेम से है। बाबू ने अपना बचपन ही ज़्यादातर मद्रास में अपनी नानी दुर्गम्मा और अपने परिवार के बाकी लोगों के देखरेख में बिताया। उन्होंने सेंट बेनेडिक्ट की Anglo Indian higher secondary school Chennai में शिक्षा प्राप्त की थी। उन्होंने लोयोला कॉलेज चेन्नई से वाणिज्य में स्नातक की डिग्री प्राप्त की। उन्होंने कहा कि वह तेलुगु पढ़ने और लिखने में असमर्थ थे और अपनी फ़िल्मों को डबिंग चरण के दौरान उनकी निर्देशक के द्वारा दिए गए शब्दों को याद करते थे। उन्नीस सौ निन्यानवे में बाबू ने के राघवेंद्र राव के द्वारा निर्देशित और प्रीति जिंटा की सह अभिनीत रोमांटिक कॉमेडी राजकुमारुडु के साथ मुख्य भूमिका के रूप में अपनी शुरुआत की। फ़िल्म व्यावसायिक के रूप से सफल रही और लोग उन्हें प्राण शीर्षक से बुलाने लगे। फ़िल्म को अस्सी स्क्रीनों में पचास दिन और चौवालीस स्क्रीनों में सौ दिनों तक चलाया गया था। राजकुमारुडु ने आंध्र प्रदेश से 10 से इक्यावन करोड़ का हिस्सा एकत्र किए। इसे हिंदी में प्रिंस नंबर एक और तमिल में कथल की वेनिला के रूप में डब किया गया था। फिल्म को फिर से डब किया गया और जनवरी 2017 के दौरान इवान ओरिकु ओरुकु थुनी चलकरन के रूप में तमिल में नाटक के रूप से रिलीज किया गया था। अपनी प्रदर्शन के लिए उन्हें पुरुष प्रावधान के लिए नंदी पुरस्कार मिला। उन्होंने अगले वर्ष दो फिल्मों अभिनय किया, युवराजू और वामसी। बॉक्स ऑफिस पर उनके खराब प्रदर्शन के बाद उन्होंने कृष्णा वामसी की मुरारी 2001 में अभिनय किया। उन्होंने मुरारी को अपने करियर की एक महत्वपूर्ण फिल्म माना और इसमें उन्होंने जो मुख्य भूमिका निभाई वह उसकी पसंदीदा फिल्मों से एक थी। असफल सत्यापन मुरारी एक व्यावसायिक सफलता थी और उन्हें नंदी स्पेशल ज्यूरी पुरस्कार से सम्मानित किया गया। और सर्वश्रेष्ठ अभिनेता तेलुगु के लिए फिल्म फेयर पुरस्कार के लिए अपना अब पहले ही नामांकन के अलावा, हालाँकि उनकी 2002 की रिलीज डॉकन डोंगा और बॉबी ने बॉक्स ऑफिस पर खराब प्रदर्शन किया। पूर्व में उनकी प्रदर्शन उन्हें अपना दूसरा नंदी स्पेशल ज्यूरी की पुरस्कार दिलाया। और ही 2003 में बाबू की दो फिल्मों रिलीज हुई, जिनमें से पहले गुणशेखर की आलोचना गुणशेखर की ओकाडू सौ अभिनीत भूमिका चावल थी, जो बॉक्स ऑफिस पर 25-30 करोड़ की कमाई करने वाली साल की सबसे अधिक कमाई करने वाली तेलुगु फिल्म बन गई। उन्होंने फिल्म में अपनी प्रदर्शन के लिए अभिनेता तेलुगु के लिए अपना पहला फिल्म फेयर पुरस्कार जीता। अन्य रिलीज तेजा की निजाम निजाम सह अभिनीत रक्षिता थी। फिल्म को तेलुगु सिनेमा में डॉल्बी आई ई एक्स के सराउंड की सिस्टम शुरू करने के लिए जाना जाता है। हालाँकि फिल्म एक व्यावसायिक की विफलता थी। बाबू को फिल्म में उनकी प्रदर्शन के लिए समीक्षक से प्रशंसा मिली कि विजय लक्ष्मी ने उन्हें फिल्म की दूसरी छमाही देखने का एकमात्र के कारण बताया, जिसे उन्होंने प्रतिशोध की एक नियमित कहानी कहा। उन्होंने फिल्म में अपने प्रदर्शन के लिए अभिनेता के लिए अपना पहला नंदी पुरस्कार जीता। साथ ही अभिनेता तेलुगु के लिए फिल्म फेयर अवार्ड के लिए अपना तीसरा नामांकन भी जीता। 2004 में मंजुला ने अपनी अगली फिल्म नानी की निर्माण किया, जिसका निर्देशन एस सूर्या ने किया, जिसमें अमीषा पटेल ने अभिनय किया, जबकि इसके साथ शूट किया गए तमिल संस्करण न्यू के नीव में एक अलग कलाकार की भूमिका व्यावसायिक रूप से सफल साबित हुई। नानी बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप रही। गैर प्राथमिक शोध की आवश्यकता उन्हें अपनी अगली फिल्म में उनकी प्रदर्शन के लिए तीसरा नंदी स्पेशल जूरी अवार्ड मिला। अर्जुन गुणशेखर के द्वारा निर्देशित और रमेश के द्वारा निर्मित उन्होंने त्रिविक्रम श्रीनिवास की अथाडु 2005 में सह अभिनीत तुषा कृष्णा में अभिनय करना चुना, जिसकी सीक्वल को 2002 में नानी और अर्जुन के निर्माण से पहले ही मंजूरी और अर्जुन के निर्माण से पहले मंजूरी दे दी गई थी और प्राथमिक शोध। यह साल की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्मों से एक बनकर उभरी। फिल्म बाबू के करियर के लिए प्रमुख बढ़ावा साबित हुई, क्योंकि उन्हें किराए की हत्यारों को भूमिका में अपने प्रदर्शन के लिए अभिनेता के लिए अपना दूसरी नंदी पुरस्कार प्राप्त करने के अलावा अभिनेता तेलुगु के लिए फिल्मफेयर पुरस्कार के लिए अपना चौथा नामांकन प्राप्त हुआ। फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर 22 करोड़ का हिस्सा एकत्र किए ने इसे तीन से पच्चीस पाँच की रेटिंग दी और उल्लेख किया कि महेश बाबू पेशेवर हत्यारों के रूप में स्टाइलिश की और शानदार है। इसके बाद उन्होंने 2006 में फिल्म पोकिरी के लिए पुरी जगन्नाथ के साथ सहयोग किया कि जिसे जगन्नाथ और मंजुला ने संयुक्त रूप से निर्मित किया था। 10 करोड़ के बजट पर बनी छः महीने के भीतर शूट की गई। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर छियासठ करोड़ से अधिक की कमाई की और अपने रन के अंत तक अब तक की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली तेलुगु फिल्म बन गई। बेहतर शोध की आवश्यकता इसे दुबई में आयोजित सातवें आईफा पुरस्कारों में प्रदर्शित किया गया था। उन्हें अपने प्रदर्शन के लिए उच्च प्रशंसा मिली। द हिंदू की वाई सुनीता चौधरी ने कहा कि महेश का पोकिरी में प्रदर्शन उन्हें आसानी से एक स्टार के शीर्षक को पुनः प्राप्त करने की अनुमति दी, जो देर से उनके संगीत करियर विकल्पों पर हावी हो गया। उन्होंने फिल्म में अपने प्रदर्शन के लिए अभिनेता तेलुगु के लिए अपना दूसरा फिल्मफेयर पुरस्कार जीता। उसी वर्ष त्रिशा की सह अभिनीत उनकी अगली फिल्म सैनिककुडु रिलीज हुई, लेकिन बहुत अधिक प्रचार के बावजूद यह बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप रही। और अगले वर्ष बाबू ने अमृता राव की सह अभिनीत फिल्म अतिथि में अभिनय किया, जिसे उनका तेलुगु डेब्यू हुआ। फिल्म का निर्माण महेश बाबू की भाई रमेश ने किया था। यूटीवी मोशन पिक्चर्स ने फिल्म की वितरण अधिकारों को अठारह से पाँच करोड़ में हासिल कर लिया, जो इसका पहला तेलुगु फिल्म उगम बन गया। दो से आठ में बाबू ने त्रिविक्रम श्रीनिवास की द्वारा निर्देशित फिल्म जलसा के अली जलसा के लिए आवाज़ दी। अतिथि की रिहाई के बाद बाबू ने फ़िल्म में सात महीने का ब्रेक लिया। दो महीने बाद उन्होंने खालेजा पर हस्ताक्षर किए, लेकिन कई देरी के कारण ब्रेक को अनायास ही दो साल के लिए बढ़ा दिया गया। इसी दौरान बाबू की दादी और उनकी पत्नी नर्मदा के माता पिता का देहांत हो गया। कृष्णा बाबू के करियर को लेकर चिंतित थे, क्योंकि फ़िल्म की शूटिंग में इतने लंबे समय से देरी हो रही थी। गैर प्राथमिक किशोर और आवश्यकता रिलीज़ होने पर खलेज को आलोचकों से मिश्रित समीक्षाएँ मिली और यह हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउथ की सुपरस्टार महेश बाबू के करियर की सबसे बड़ी मूवी जिसका नाम है sarileru neekevvaru. तो दोस्तों, अगर आप भी महेश बाबू के फ़ैन हो और अगर आप sarileru neekevvaru movie को देखना चाहते हो और साथ ही साथ इस मूवी को budget and box office collection को जानना चाहते हो तो इस वीडियो में अंत तक ज़रूर बने रहिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन दबाना नाम भी ना भूलिएगा। sarileru neekevvaru अनुवाद कोई भी आपसे मेल नहीं खा सकता है। एक 2020 की भारतीय तेलुगु भाषा की एक्शन कॉमेडी फ़िल्म है, जिसे अनिल रविपुडी ने लिखा और निर्देशित किया है। यह त्रिविक्रम क्रिएशंस जी महेश बाबू की इंटरटेनमेंट और ए के इंटरटेनमेंट्स और के द्वारा निर्मित है। फ़िल्म में महेश बाबू, रश्मिका मंदाना और विजय शांति है, जबकि प्रकाश राज और राजेंद्र प्रसाद की सहायक भूमिकाएँ निभाती है। देवी श्री प्रसाद ने संगीत तैयार किया है, जबकि आर रत्नावेलु ने छायांकन संभाला है। उत्पादन 31 मई 2019 को हैदराबाद में शुरू हुई। शूटिंग की 5 जुलाई 2019 को कश्मीर में शुरू हुई और नवंबर 2019 की मध्य तक चली। फ़िल्म 11 जनवरी 2020 को संक्रांति के साथ दुनिया भर में बीस दो से पचास स्क्रीन पर रिलीज़ हुई। पचहत्तर करोड़ के बजट पर निर्मित रिलीज़ होने पर इसे अपनी हास्य प्रदर्शन, सिनेमैटोग्राफी और एक्शन दृश्यों के लिए प्रशंसा मिली, लेकिन आलोचना का उद्देश्य पटकथा, कहानी और अत्यधिक की लंबाई थी और फ़िल्म की व्यावसायिक रूप से सफल रही और फ़िल्म से अधिक की कमाई की। एक से छियानवे करोड़, एक से छियानवे करोड़ दुनिया भर में बॉक्स ऑफ़िस पर ट्रेनिंग की पोर्टल के box office portal box office पर मोजो के अनुसार फ़िल्म ने दुनिया भर में मिलियन की कमाई की है। अजय कृष्णा भारतीय सेना की पैरा एस एफ़ में एक मेजर, जहाँ अजय नाम का एक अन्य व्यक्ति उनकी रेजिमेंट पैराशूट रेजिमेंट में शामिल होता है। बजाओ बचाव अभियान में गोलीबारी के दौरान अजय गंभीर रूप से घायल हो जाता है। अजय की ब्रिगेडियर की अजय कृष्णा और उनके सहयोगी शिव प्रसाद को यह खबर अजय के परिवार को यह सुनिश्चित करने के लिए भेजती है कि अजय की बहन की शादी की तैयारियों में बाधा न आए। एक ट्रेन में कुरनूल के रास्ते में वे संस्कृति से मिलती है, जो एक चिड़चिड़ी हास्य लड़की है। संस्कृति अजय कृष्णा को देखती है और उसके प्यार में पड़ जाती है। वह आसमानिया के रूप से अजय को प्रभावित करने की कोशिश करती है, लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ। कुरनूल में विधायक येदुला नागेंद्र से बचने के लिए अजय की मां भारती अपने परिवार के साथ छिप गई। जब वे नागेंद्र के आदमियों के द्वारा पकड़े जाते हैं जो उन्हें जान से मारने की धमकी देते हैं, तो अजय कृष्णा आते हैं और आदमियों को यह चेतावनी देते हुए पीटते हैं कि वह नागेंद्र के साथ भी वैसा ही व्यवहार करेंगे। नागेंद्र का मुख्य गुरुंगा नागेंद्र को यह बात बताता है कि इस बीच भारती ने अजय कृष्णा को बताया कि उसने अपने भाई के बेटे की हत्या की योजना बनाने के लिए नागेंद्र के खिलाफ मामला दर्ज किया था, जिसे आत्महत्या के रूप में दिखाया गया था। जब नागेंद्र ने उसे केस वापस लेने की धमकी दी तो वह अपने ही बात पर अड़ी रही। नतीजतन भारती को परीक्षा के पेपर लीक करने के आरोप में कॉलेज से निलंबित कर दिया गया था। निलंबित कर दिया जाता है और उसकी बेटी की शादी टूट जाती है। अजय कृष्णा भारती साथ नागेंद्र के घर के लिए निकालते हैं और उसे चुनौती देते हैं कि यह कहते हुए कि वह उसे एक जिम्मेदार नागरिक में बदल देगा, उसे सभी सबूत लाने के बाद आत्मसमर्पण करवाएगा। अजय कृष्णा को पता चलता है कि नागेंद्र एक सरकारी अधिकारी रामकृष्णा के माध्यम से एक घोटाले की शामिल है, जिसने एक बैंक अधिकारी भारती भाई के बेटे के साथ मिलकर एक तकनीकी विशेषज्ञ की मदद से घोटाले को उजागर करने की कोशिश की, जो नागेंद्र की टेक्नोलॉजी की जिसकी स्थापना की गई थी में काम करता है। नागेंद्र के द्वारा अपने घोटाले चला रहा है। और उसी समय अजय कृष्णा ने उसी व्यक्ति के साथ करती है बेटी की शादी की फिर से व्यवस्था की। इस बीच की अजय को मृत्यु कर दिया जाता है और अजय कृष्णा शादी के बाद परिवार को सूचित कर रहा है। अपना अंतिम संस्कार करने के बाद अजय कृष्णा को और प्रसाद कश्मीर लौटने का फैसला करते हैं, जबकि अजय कृष्णा भी बीच बीच में संस्कृति का प्रस्ताव को स्वीकार कर लेती है। सबूत इकट्ठा करने के बावजूद अजय कृष्णा नागेंद्र को जेल में जाने से बचाते हैं, क्योंकि वह जेल से छूटने और अपनी भ्रष्ट की गतिविधियों को फिर से शुरू करने के लिए सहानुभूति का इस्तेमाल कर सकती है। इसके बजाय अजय कृष्णा नागेंद्र से कहती है कि उन्हें भारतीय सेना में नियुक्त किया गया है ताकि वे अनुशासित रहे और उसके बाद एक ईमानदार जीवन जी सके। तीन महीने बाद नागेंद्र एक सुधारित नेता है जो अनुशासन में विश्वास करता है और सभी का सम्मान करता है और अजय कृष्णा संस्कृति से शादी कर रहा है। कई अटकलों के बाद महेश बाबू को sarileru neekevvaru नाम की फ़िल्म की मुख्य नाटक के नायक के रूप में घोषित किया गया था। फ़िल्म का उद्घाटन समारोह 31 मई 2019 को आयोजित किया गया था। रश्मिका मंदाना को महेश बाबू के साथ फ़िल्म में प्रमुख की महिला की भूमिका निभाने के लिए साइन किया गया था। इस फ़िल्म के लिए विजय शांति को साइन किया गया था कि जिसने तेरह साल बाद उनकी वापसी की तमन्ना को एक पार्टी गीत के लिए साइन किया गया था। यह फ़िल्म कई वर्षों के बाद फ़िल्मों में संगीता और बंदला की गणेश की वापसी की भी प्रतीक है। फ़िल्म पहला शेड्यूल पाँच जुलाई से 20 जुलाई 2019 तक कश्मीर में शूट किया गया था। दूसरे शेड्यूल के लिए रामोजी फ़िल्म सिटी में 40 मिलियन की अनुमानित लागत से कोडारेड्डी ब्रोजू के एक ही प्रतिकृत सेट का निर्माण किया गया था। 8 नवंबर 2019 को केरल शेड्यूल के साथ फ़िल्म का टॉकी भाग समाप्त हो गया। और टॉकी भाग समाप्त हो गया। फ़िल्म की उपग्रह अधिकार जेमिनी टीवी को बेचे गए, जिसने 25 मार्च 2020 को उगादी की पूर्व संध्या पर पहली बार इसका प्रीमियर किया और अपनी पहली टेलीविज़न प्रीमियर फ़िल्म में तेईस चार की टीआरपी दर्ज की। फ़िल्म की डिजिटल अधिकार अमेज़न प्राइम वीडियो के द्वारा अधिग्रहित किए गए थे और 1 मार्च 2020 से स्ट्रीमिंग के लिए उपलब्ध कराए गए थे। फ़िल्म को डब किया गया है और 2020 में इवानुकु को सरियाना के आई इलुई के रूप में तमिल में रिलीज़ किया गया। तमिल संस्करण को तमिलनाडु के बीस दो सौ से अधिक सिनेमाघरों में रिलीज़ किया गया था। पंद्रह अगस्त 2022 को सरिलेरू शीर्षक वाले हिंदी डब संस्करण के सीधा premiere Gold Mines TV channel पर किया गया था। फ़िल्म को कन्नड़ में मेजर अजय कृष्णा और मलयालम में कृष्णा के रूप में भी डब और रिलीज़ किया गया था।
और टाइम्स ऑफ इंडिया की समीक्षक निशिता नयपति ने फिल्म को 35 स्टार रेट किए और कहा कि sarileru neekevvaru में निश्चित रूप से इसकी क्षण है, लेकिन अनिल रविपुडी की फूली हुई कथा जो बहुत कठिन प्रयास करती है। प्रदर्शनों पर नयापति ने कहा कि बाबू ने विजय शांति की भूमिका की सराहना करते हुए एक ऐसे व्यक्ति की भूमिका निभाने की अच्छा काम किया जो देश की सेवा करेगा, चुटकुले सुनाएगा और रक्षा करेगा। उसने महसूस किया कि डीएसपी की संगीत ठीक था और राम लक्ष्मण की कार्रवाई औसत थी, लेकिन रत्नावेलु की सिनेमैटोग्राफी दुर्भाग्य से सब पर वीएफएक्स की शॉट्स के द्वारा भारी पड़ गई। इंडियन टुडे की संपादक जाननी ने जाननी के ने फिल्म को 25 स्टार और लिखा, महेश बाबू की फिल्म पूरी तरह से निराशाजनक है। उसने कहा कि पटकथा अलग अलग कहानियों से भरी हुई है जो एक साथ मजबूर है। जाननी ने फिल्म में नकली बलात्कार के दोषियों की दोषियों को भी आलोचना की। बलात्कार के नकली दोषियों में नायिका की मां को शामिल करने की दुस्साहस को भुलाया जाना चाहिए, उन्होंने कहा। फर्स्ट पोस्ट की संपादक हेमंत कुमार ने फिल्म को तीन से पच्चीस पाँच स्टार रेटिंग दी और कहा, महेश बाबू ने अनिल रविपुडी की वीरता और कॉमेडी को बेहतरीन मिश्रण में इसे हिट किया। द इंडियन एक्सप्रेस के लिए एक समीक्षा में मनोज कुमार ने फिल्म को रेट किया, फिल्म को पैंतीस पाँच स्टार दिए और लिखा, Mahesh Babu science in mind की ब्रेडिंग पॉपकॉर्न फेयर सिफी ने फिल्म को पैंतीस दिया और इसे एक कमर्शियल एक्शन एंटरटेनर कहा। द हिंदू की संगीता देवी ने लिखा कि महेश बाबू की फिल्म आंशिक रूप से मनोरंजक मिश्रित बैग है, एक पूर्ण मनोरंजन की भूमिका में है। और गल्फ की न्यूज़ की नागार्जुन राव ने महसूस किया कि महेश बाबू के पास देने के लिए कुछ भी नहीं है और उद्धृत किया कि एक आर्मी मेजर की कहानी कथानक को खो देती है और बेहुदा कॉमेडी में बदल जाती है। रश्मिका के बारे में जितना कम कहा जाए उतना बेहतर है। महेश की दूषित और उसके मुहावरे नीकु अर्थम आटुंडा है। sarileru neekevvaru ने पहले दिन कुल छह सौ अस्सी मिलियन की कमाई की। कमाई की। दुनिया भर में महेश बाबू के पिछले सत्रह महर्षि पाँच सौ नब्बे मिलियन की सकल कमाई की उच्च पछाड़ की दिया। फिल्म ने तीन दिनों में एक मिलियन से और दस दिनों में दो मिलियन की कमाई की। पचास दिनों के चलने पर बाद फिल्म ने दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पर दो मिलियन से अधिक की कमाई की। सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली, सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली तेलुगु फ़िल्मों से एक बन गई। और तेलुगु भाषी के राज्यों आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में फ़िल्म ने पहले दिन तीन से सत्ताईस सात मिलियन का हिस्सा एकत्र किए। दस दिनों में तेलुगु राज्यों में एक अरब से सबसे से अधिक शेयर एकत्रित करना। यूएसएस के बॉक्स ऑफ़िस पर फ़िल्म ने प्रीमियर शो के माध्यम से सात सौ उनसठ एकत्र किए। पहले दिन फ़िल्म ने ऑस्ट्रेलियाई में दो सौ छत्तीस, सात सौ चौवन ऑस्ट्रेलियाई डॉलर, न्यूजीलैंड में बीस से सात सौ सत्तावन न्यूजीलैंड डॉलर और यूनाइटेड किंगडम में पचपन दो सौ चौंतीस पाउंड की कमाई की और दो दिनों में फ़िल्म ने संयुक्त राज्य अमेरिका में एक सौ इकतीस मिलियन अमेरिकी डॉलर की कमाई की। तीन दिनों में फ़िल्म ने कनाडा से चार से चौवन, चार से सत्तावन, यूएस से छः से चौबीस, नौ से चौहत्तर, ग्यारह से इक्यावन मिलियन और यूके से छः से उनासी, छः से इक्यावन मिलियन की कमाई की। नौ दिनों में फ़िल्म ने यूएस से मिलियन एक से बयालीस, इक्कीस मिलियन ऑस्ट्रेलिया से तीन से उनचालीस, दो से अड़सठ, एक से एक मिलियन यूके से छियानवे, दो से अठारह, आठ से अट्ठासी मिलियन और न्यूजीलैंड से पाँच से छियासठ, एक से छियासठ मिलियन की कमाई की और इसने संयुक्त राज्य अमेरिका में मिलियन को पार कर लिया। और त्रिमूर्तुलु और भारत आने नैनू के बाद महेश बाबू को करियर में मिलियन एकत्र करने वाली तीसरी फ़िल्म बन गई। और घट्टामनेनी महेश बाबू का जन्म 9 अगस्त उन्नीस सौ पचहत्तर को मद्रास, अब चेन्नई, तमिलनाडु, भारत में एक तेलुगु भाषी परिवार में हुआ था। वह रमेश बाबू प्रजापति और मंजुला के बाद और प्रियदर्शिनी से पहले तेलुगु अभिनेता कृष्णा और इंदिरा के पाँच बच्चों में से चौथे। उनका परिवार आंध्र प्रदेश के गुंटूर ज़िले की बुरीपलेम से है। बाबू ने अपना बचपन ही ज़्यादातर मद्रास में अपनी नानी दुर्गम्मा और अपने परिवार के बाकी लोगों के देखरेख में बिताया। उन्होंने सेंट बेनेडिक्ट की Anglo Indian higher secondary school Chennai में शिक्षा प्राप्त की थी। उन्होंने लोयोला कॉलेज चेन्नई से वाणिज्य में स्नातक की डिग्री प्राप्त की। उन्होंने कहा कि वह तेलुगु पढ़ने और लिखने में असमर्थ थे और अपनी फ़िल्मों को डबिंग चरण के दौरान उनकी निर्देशक के द्वारा दिए गए शब्दों को याद करते थे। उन्नीस सौ निन्यानवे में बाबू ने के राघवेंद्र राव के द्वारा निर्देशित और प्रीति जिंटा की सह अभिनीत रोमांटिक कॉमेडी राजकुमारुडु के साथ मुख्य भूमिका के रूप में अपनी शुरुआत की। फ़िल्म व्यावसायिक के रूप से सफल रही और लोग उन्हें प्राण शीर्षक से बुलाने लगे। फ़िल्म को अस्सी स्क्रीनों में पचास दिन और चौवालीस स्क्रीनों में सौ दिनों तक चलाया गया था। राजकुमारुडु ने आंध्र प्रदेश से दस से इक्यावन करोड़ का हिस्सा एकत्र किए। इसे हिंदी में प्रिंस नंबर एक और तमिल में कथल की वेनिला के रूप में डब किया गया था। फिल्म को फिर से डब किया गया और जनवरी 2017 के दौरान इवान ओरिकु ओरुकु थुनी चलकरण के रूप में तमिल में नाटक के रूप से रिलीज किया गया था। अपनी प्रदर्शन के लिए उन्हें पुरुष प्रावधान के लिए नंदी पुरस्कार मिला। उन्होंने अगले वर्ष दो फिल्मों अभिनय किया, युवराजू और वामसी। बॉक्स ऑफिस पर उनके खराब प्रदर्शन के बाद उन्होंने कृष्णा वामसी की मुरारी 2001 में अभिनय किया। उन्होंने मुरारी को अपने करियर की एक महत्वपूर्ण फिल्म माना और इसमें उन्होंने जो मुख्य भूमिका निभाई वह उसकी पसंदीदा फिल्मों से एक थी। असफल सत्यापन मुरारी एक व्यावसायिक सफलता थी और उन्हें नंदी स्पेशल ज्यूरी पुरस्कार से सम्मानित किया गया। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता तेलुगु के लिए फिल्म फेयर पुरस्कार के लिए अपना अब पहले ही नामांकन के अलावा हालाँकि उनकी 2002 की रिलीज डॉकन डोंगा और बॉबी ने बॉक्स ऑफिस पर खराब प्रदर्शन किया। पूर्व में उनकी प्रदर्शन उन्हें अपना दूसरा नंदी स्पेशल ज्यूरी की पुरस्कार दिलाया। और ही 2003 में बाबू की दो फिल्मों रिलीज हुई, जिनमें से पहले गुणशेखर की आलोचना गुणशेखर की ओकाडू सौ अभिनीत भूमिका चावल थी, जो बॉक्स ऑफिस पर 25-30 करोड़ की कमाई करने वाली साल की सबसे अधिक कमाई करने वाली तेलुगु फिल्म बन गई। उन्होंने फिल्म में अपनी प्रदर्शन के लिए अभिनेता तेलुगु के लिए अपना पहला फिल्म फेयर पुरस्कार जीता। अन्य रिलीज तेजा की निजाम निजाम सह अभिनीत रक्षिता थी। फिल्म को तेलुगु सिनेमा में डॉल्बी आई ई एक्स के सराउंड की सिस्टम शुरू करने के लिए जाना जाता है। हालाँकि फिल्म एक व्यावसायिक की विफलता थी। बाबू को फिल्म में उनकी प्रदर्शन के लिए समीक्षक से प्रशंसा मिली कि विजय लक्ष्मी ने उन्हें फिल्म की दूसरी छमाही देखने का एकमात्र के कारण बताया, जिसे उन्होंने प्रतिशोध की एक नियमित कहानी कहा। उन्होंने फिल्म में अपने प्रदर्शन के लिए अभिनेता के लिए अपना पहला नंदी पुरस्कार जीता। साथ ही अभिनीत तेलुगु के लिए फिल्म फेयर अवार्ड के लिए अपना तीसरा नामांकन भी जीता। 2004 में मंजुला ने अपनी अगली फिल्म नानी की निर्माण किया, जिसका निर्देशन एस सूर्या ने किया, जिसमें अमीषा पटेल ने अभिनय किया, जबकि इसके साथ शूट किया गए तमिल संस्करण न्यू के नींव में एक अलग कलाकार की भूमिका व्यावसायिक रूप से सफल साबित हुई। नानी बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप रही। गैर प्राथमिक शोध की आवश्यकता उन्हें अपनी अगली फिल्म में उनकी प्रदर्शन के लिए तीसरा नंदी स्पेशल जूरी अवार्ड मिला। अर्जुन गुणशेखर के द्वारा निर्देशित और रमेश के द्वारा निर्मित उन्होंने त्रिविक्रम श्रीनिवास की अथाडु 2005 में सह अभिनीत तुषा कृष्णा में अभिनय करना चुना, जिसकी शेखर को 2002 में नानी और अर्जुन के निर्माण से पहले ही मंजूरी और अर्जुन के निर्माण से पहले मंजूरी दे दी गई थी और प्राथमिक शोध। यह साल की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्मों से एक बनकर उभरी। फिल्म बाबू के करियर के लिए प्रमुख ही बढ़ावा साबित हुई, क्योंकि उन्हें किराए की हत्यारों को भूमिका में अपने प्रदर्शन के लिए अभिनेता के लिए अपना दूसरी नंदी पुरस्कार प्राप्त करने के अलावा अभिनेता तेलुगु के लिए फिल्मफेयर पुरस्कार के लिए अपना चौथा नामांकन प्राप्त हुआ। फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर 22 करोड़ का हिस्सा एकत्र किए ने इसे तीन से पच्चीस पाँच की रेटिंग दी और उल्लेख किया कि महेश बाबू पेशेवर हत्यारों के रूप में स्टाइलिश की और शानदार है। इसके बाद उन्होंने 2006 में फिल्म पोकिरी के लिए पुरी जगन्नाथ के साथ सहयोग किया कि जिसे जगन्नाथ और मंजुला ने संयुक्त रूप से निर्मित किया था। 10 करोड़ के बजट पर बनी छः महीने के भीतर शूट की गई। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर छियासठ करोड़ से अधिक की कमाई की और अपने रन के अंत तक अब तक की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली तेलुगु फिल्म बन गई। बेहतर शोध की आवश्यकता इसे दुबई में आयोजित सातवें आईफा पुरस्कारों में प्रदर्शित किया गया था। उन्हें अपने प्रदर्शन के लिए उच्च प्रशंसा मिली। द हिंदू की वाई सुनीता चौधरी ने कहा कि महेश का पोकिरी में प्रदर्शन उन्हें आसानी से एक स्टार की शीर्षक को पुनः प्राप्त करने की अनुमति दी, जो देर से उनके संगीत करियर विकल्पों पर हावी हो गया। उन्होंने फिल्म में अपने प्रदर्शन के लिए अभिनेता तेलुगु के लिए अपना दूसरा फिल्मफेयर पुरस्कार जीता। उसी वर्ष त्रिशा की सह अभिनीत उनकी अगली फिल्म सैनिककुडु रिलीज हुई, लेकिन बहुत अधिक प्रचार के बावजूद यह बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप रही। और अगले वर्ष बाबू ने अमृता राव की सह अभिनीत फिल्म अतिथि में अभिनय किया, जिसे उनका तेलुगु डेब्यू हुआ। फिल्म का निर्माण महेश बाबू की भाई रमेश ने किया था। यूटीवी मोशन पिक्चर्स ने फिल्म की वितरण अधिकारों को अठारह से पाँच करोड़ में हासिल कर लिया, जो इसका पहला तेलुगु फिल्म उगम बन गया। दो से आठ में बाबू ने त्रिविक्रम श्रीनिवास की द्वारा निर्देशित फिल्म जलसा के जलसा के लिए आवाज़ दी। अतिथि की रिहाई के बाद बाबू ने फ़िल्म में सात महीने का ब्रेक लिया। दो महीने बाद उन्होंने खालेजा पर हस्ताक्षर किए, लेकिन कई देरी के कारण ब्रेक को अनायास ही दो साल के लिए बढ़ा दिया गया। इसी दौरान बाबू की दादी और उनकी पत्नी नर्मदा के माता पिता का देहांत हो गया। कृष्णा बाबू के करियर को लेकर चिंतित थे, क्योंकि फ़िल्म की शूटिंग में इतने लंबे समय से देरी हो रही थी। गैर प्राथमिक किशोर और आवश्यकता रिलीज़ होने पर खलेज को आलोचकों से मिश्रित समीक्षाएँ मिली और यह हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउथ की सुपरस्टार महेश बाबू की करियर की सबसे बड़ी मूवी जिसका नाम है sarileru neekevvaru. तो दोस्तों, अगर आप भी महेश बाबू के फ़ैन हो और अगर आप sarileru neekevvaru movie को देखना चाहते हो और साथ ही साथ इस मूवी को budget and box office collection को जानना चाहते हो तो इस वीडियो में अंत तक ज़रूर बने रहिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन दबाना नाम भी ना भूलिएगा। sarileru neekevvaru अनुवाद कोई भी आपसे मेल नहीं खा सकता है। एक 2020 की भारतीय तेलुगु भाषा की एक्शन कॉमेडी फ़िल्म है, जिसे अनिल रविपुडी ने लिखा और निर्देशित किया है। यह त्रिविक्रम क्रिएशंस जी महेश बाबू की इंटरटेनमेंट और ए के इंटरटेनमेंट्स और के द्वारा निर्मित है। फ़िल्म में महेश बाबू, रश्मिका मंदाना और विजय शांति है, जबकि प्रकाश राज और राजेंद्र प्रसाद की सहायक भूमिकाएँ निभाती है। देवी श्री प्रसाद ने संगीत तैयार किया है, जबकि आर रत्नावेलु ने छायांकन संभाला है। उत्पादन 31 मई 2019 को हैदराबाद में शुरू हुई। शूटिंग की 5 जुलाई 2019 को कश्मीर में शुरू हुई और नवंबर 2019 की मध्य तक चली। फ़िल्म 11 जनवरी 2020 को संक्रांति के साथ दुनिया भर में बीस दो से पचास स्क्रीन पर रिलीज़ हुई। पचहत्तर करोड़ के बजट पर निर्मित रिलीज़ होने पर इसे अपनी हास्य प्रदर्शन, सिनेमैटोग्राफी और एक्शन दृश्यों के लिए प्रशंसा मिली, लेकिन आलोचना का उद्देश्य पटकथा, कहानी और अत्यधिक की लंबाई थी और फ़िल्म की व्यावसायिक रूप से सफल रही और फ़िल्म से अधिक की कमाई की। एक से छियानवे करोड़, एक से छियानवे करोड़ दुनिया भर में बॉक्स ऑफ़िस पर ट्रेनिंग की पोर्टल के box office, portal box office पर मोजो के अनुसार फ़िल्म ने दुनिया भर में मिलियन की कमाई की है। अजय कृष्णा भारतीय सेना की पैरा एस एफ़ में एक मेजर, जहाँ अजय नाम का एक अन्य व्यक्ति उनकी रेजिमेंट पैराशूट रेजिमेंट में शामिल होता है। बजाओ बचाव अभियान में गोलीबारी के दौरान अजय गंभीर रूप से घायल हो जाता है। अजय की ब्रिगेडियर की अजय कृष्णा और उनके सहयोगी शिव प्रसाद को यह खबर अजय के परिवार को यह सुनिश्चित करने के लिए भेजती है कि अजय की बहन की शादी की तैयारियों में बाधा न आए।
एक ट्रेन में कुरनूल के रास्ते में वे संस्कृति से मिलती है, जो एक चिड़चिड़ी हास्य लड़की है। संस्कृति अजय कृष्णा को देखती है और उसके प्यार में पड़ जाती है। वह आसमानिया के रूप से अजय को प्रभावित करने की कोशिश करती है, लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ। कुरनूल में विधायक येदुला नागेंद्र से बचने के लिए अजय की मां भारती अपने परिवार के साथ छिप गई। जब वे नागेंद्र के आदमियों के द्वारा पकड़े जाते हैं जो उन्हें जान से मारने की धमकी देते हैं, तो अजय कृष्णा आते हैं और आदमियों को यह चेतावनी देते हुए पीटते हैं कि वह नागेंद्र के साथ भी वैसा ही व्यवहार करेंगे। नागेंद्र का मुख्य गुंडा नागेंद्र को यह बात बताता है कि इस बीच भारती ने अजय कृष्णा को बताया कि उसने अपने भाई के बेटे की हत्या की योजना बनाने के लिए नागेंद्र के खिलाफ मामला दर्ज किया था, जिसे आत्महत्या के रूप में दिखाया गया था। जब नागेंद्र ने उसे केस वापस लेने की धमकी दी तो वह अपने ही बात पर अड़ी रही। नतीजतन भारती को परीक्षा के पेपर लीक करने के आरोप में कॉलेज से निलंबित कर दिया गया था। निलंबित कर दिया जाता है और उसकी बेटी की शादी टूट जाती है। अजय कृष्णा भारती साथ नागेंद्र के घर के लिए निकालते हैं और उसे चुनौती देते हैं कि यह कहते हुए कि वह उसे एक जिम्मेदार नागरिक में बदल देगा, उसे सभी सबूत लाने के बाद आत्मसमर्पण करवाएगा। अजय कृष्णा को पता चलता है कि नागेंद्र एक सरकारी अधिकारी रामकृष्णा के माध्यम से एक घोटाले की शामिल है, जिसने एक बैंक अधिकारी भारती भाई के बेटे के साथ मिलकर एक तकनीकी विशेषज्ञ की मदद से घोटाले को उजागर करने की कोशिश की, जो नागेंद्र की टेक्नोलॉजी की जिसकी स्थापना की गई थी में काम करता है। नागेंद्र के द्वारा अपने घोटाले चला रहा है। और उसी समय अजय कृष्णा ने उसी व्यक्ति के साथ करती है बेटी की शादी की फिर से व्यवस्था की। इस बीच की अजय को मृत्यु कर दिया जाता है और अजय कृष्णा शादी के बाद परिवार को सूचित कर रहा है। अपना अंतिम संस्कार करने के बाद अजय कृष्णा को और प्रसाद कश्मीर लौटने का फैसला करते हैं, जबकि अजय कृष्णा भी बीच बीच में संस्कृति का प्रस्ताव को स्वीकार कर लेती है। सबूत इकट्ठा करने के बावजूद अजय कृष्णा नागेंद्र को जेल में जाने से बचाते हैं, क्योंकि वह जेल से छूटने और अपनी भ्रष्ट की गतिविधियों को फिर से शुरू करने के लिए सहानुभूति का इस्तेमाल कर सकती है। इसके बजाय अजय कृष्णा नागेंद्र से कहती है कि उन्हें भारतीय सेना में नियुक्त किया गया है ताकि वे अनुशासित रहे और उसके बाद एक ईमानदार जीवन जी सके। तीन महीने बाद नागेंद्र एक सुधारित नेता है जो अनुशासन में विश्वास करता है और सभी का सम्मान करता है और अजय कृष्णा संस्कृति से शादी कर रहा है।
कई अटकलों के बाद महेश बाबू को sarileru neekevvaru नाम की फ़िल्म की मुख्य नाटक के नायक के रूप में घोषित किया गया था। फ़िल्म का उद्घाटन समारोह 31 मई 2019 को आयोजित किया गया था। रश्मिका मंदाना को महेश बाबू के साथ फ़िल्म में प्रमुख की महिला की भूमिका निभाने के लिए साइन किया गया था। इस फ़िल्म के लिए विजय शांति को साइन किया गया था कि जिसने तेरह साल बाद उनकी वापसी की तमन्ना को एक पार्टी गीत के लिए साइन किया गया था। यह फ़िल्म कई वर्षों के बाद फ़िल्मों में संगीता और बंदला की गणेश की वापसी की भी प्रतीक है। फ़िल्म पहला शेड्यूल पाँच जुलाई से 20 जुलाई 2019 तक कश्मीर में शूट किया गया था। दूसरे शेड्यूल के लिए रामोजी फ़िल्म सिटी में 40 मिलियन की अनुमानित लागत से कोडा रेड्डी ब्रोजू के एक ही प्रति क्रोड सेट का निर्माण किया गया था। 8 नवंबर 2019 को केरल शेड्यूल के साथ फ़िल्म का टॉकी भाग समाप्त हो गया। और टॉकी भाग समाप्त हो गया। फ़िल्म की उपग्रह अधिकार जेमिनी टीवी को बेचे गए, जिसने 25 मार्च 2020 को उगादी की पूर्व संध्या पर पहली बार इसका प्रीमियर किया और अपनी पहली टेलीविज़न प्रीमियर फ़िल्म में तेईस चार की टीआरपी दर्ज की। फ़िल्म की डिजिटल अधिकार अमेज़न प्राइम वीडियो के द्वारा अधिग्रहित किए गए थे और 1 मार्च 2020 से स्ट्रीमिंग के लिए उपलब्ध कराए गए थे। फ़िल्म को डब किया गया है और 2020 में इवानुकु को सरियाना के आई इलुई के रूप में तमिल में रिलीज़ किया गया। तमिल संस्करण को तमिलनाडु के बीस दो सौ से अधिक सिनेमाघरों में रिलीज़ किया गया था। पंद्रह अगस्त 2022 को सरिलेरू शीर्षक वाले हिंदी डब संस्करण के सीधा premiere Gold Mines TV channel पर किया गया था। फ़िल्म को कन्नड़ में मेजर अजय कृष्णा और मलयालम में कृष्णा के रूप में भी डब और रिलीज़ किया गया था। और टाइम्स ऑफ़ इंडिया की समीक्षक निशिता नयपति ने फ़िल्म को 35 स्टार रेट किए और कहा कि sarileru neekevvaru में निश्चित रूप से इसकी क्षण है, लेकिन अनिल रविपुडी की फूली हुई कथा जो बहुत कठिन प्रयास करती है। प्रदर्शनों पर नयापति ने कहा कि बाबू ने विजय शांति की भूमिका की सराहना करते हुए एक ऐसे व्यक्ति की भूमिका निभाने की अच्छा काम किया जो देश की सेवा करेगा, चुटकुले सुनाएगा और रक्षा करेगा। उसने महसूस किया कि डीएसपी की संगीत ठीक था और राम लक्ष्मण की कार्रवाई औसत थी, लेकिन रत्नावेलु की सिनेमैटोग्राफी दुर्भाग्य से सब पर वीएफएक्स की शॉट्स के द्वारा भारी पड़ गई। इंडियन टुडे की स्पातक जाननी ने जाननी के ने फ़िल्म को 25 स्टार और लिखा, महेश बाबू की फ़िल्म पूरी तरह से निराशाजनक है। उसने कहा कि पटकथा अलग अलग कहानियों से भरी हुई है जो एक साथ मजबूर है। जाननी ने फ़िल्म में नकली बलात्कार के दोषियों की दोषियों को भी आलोचना की। बलात्कार के नकली दोषियों में नायिका की मां को शामिल करने की दुस्साहस को भुलाया जाना चाहिए, उन्होंने कहा। फ़र्स्ट पोस्ट की संपादक हेमंत कुमार ने फ़िल्म को तीन से पच्चीस पाँच स्टार रेटिंग दी और कहा, महेश बाबू ने अनिल रविपुडी की वीरता और कॉमेडी को बेहतरीन मिश्रण में इसे हिट किया। द इंडियन एक्सप्रेस के लिए एक समीक्षा में मनोज कुमार ने फ़िल्म को रेट किया, फ़िल्म को पैंतीस पाँच स्टार दिए और लिखा, Mahesh Babu science in mind की ब्रेडिंग पॉपकॉर्न फेयर सिफे ने फ़िल्म को पैंतीस दिया और इसे एक कमर्शियल एक्शन एंटरटेनर कहा। द हिंदू की संगीता देवी ने लिखा कि महेश बाबू की फ़िल्म आंशिक रूप से मनोरंजक मिश्रित बैग है, एक पूर्ण मनोरंजन की भूमिका में है। और गल्फ की न्यूज़ की नागार्जुन राव ने महसूस किया कि महेश बाबू के पास देने के लिए कुछ भी नहीं है और उद्धृत किया कि एक आर्मी मेजर की कहानी कथानक को खो देती है और बेहुदा कॉमेडी में बदल जाती है। रश्मिका के बारे में जितना कम कहा जाए उतना बेहतर है। महेश की दूषित और उसके मुहावरे नीकु अर्थम आटुंडा है। sarileru neekevvaru ने पहले दिन कुल छह सौ अस्सी मिलियन की कमाई की। कमाई की। दुनिया भर में महेश बाबू के पिछले सत्रह महर्षि पाँच सौ नब्बे मिलियन की सकल कमाई की उच्च पछाड़ की दिया। फ़िल्म ने तीन दिनों में एक मिलियन से और दस दिनों में दो मिलियन की कमाई की। पचास दिनों के चलने पर बाद फ़िल्म ने दुनिया भर के बॉक्स ऑफ़िस पर दो मिलियन से अधिक की कमाई की। सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली, सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली तेलुगु फ़िल्मों से एक बन गई। और तेलुगु भाषी के राज्यों आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में फ़िल्म ने पहले दिन तीन से सत्ताईस सात मिलियन का हिस्सा एकत्र किए। दस दिनों में तेलुगु राज्यों में एक अरब से सबसे से अधिक शेयर एकत्रित करना। यूएसएस के बॉक्स ऑफ़िस पर फ़िल्म ने प्रीमियर शो के माध्यम से सात सौ उनसठ एकत्र किए। पहले दिन फ़िल्म ने ऑस्ट्रेलियाई में दो सौ छत्तीस सात सौ चौवन ऑस्ट्रेलियाई डॉलर, न्यूजीलैंड में बीस से सात सौ सत्तावन न्यूजीलैंड डॉलर और यूनाइटेड किंगडम में पचपन दो सौ चौंतीस पाउंड की कमाई की और दो दिनों में फ़िल्म ने संयुक्त राज्य अमेरिका में एक सौ इकतीस मिलियन अमेरिकी डॉलर की कमाई की। तीन दिनों में फ़िल्म ने कनाडा से चार सौ चौवन, चार सौ सत्तावन, यूएस से छः सौ चौबीस, नौ सौ चौहत्तर, ग्यारह सौ इक्यावन मिलियन और यूके से छः से उनासी, छः से इक्यावन मिलियन की कमाई की नौ दिनों में। फिल्म ने यूएस से मिलियन एक से बयालीस, इक्कीस मिलियन ऑस्ट्रेलिया से तीन से उनचालीस, दो से अड़सठ, एक से एक मिलियन यूके से छियानवे, दो से अठारह, आठ से अट्ठासी मिलियन और न्यूजीलैंड से पाँच से छियासठ, एक से छियासठ मिलियन की कमाई की और इसने संयुक्त राज्य अमेरिका में मिलियन को पार कर लिया। और त्रिमूर्तुलु और भारत आने नैनू के बाद महेश बाबू को करियर में मिलियन एकत्र करने वाली तीसरी फिल्म बन गई। और घट्टामनेनी महेश बाबू का जन्म 9 अगस्त उन्नीस सौ पचहत्तर को मद्रास, अब चेन्नई, तमिलनाडु, भारत में एक तेलुगु भाषी परिवार में हुआ था। वह रमेश बाबू प्रजापति और मंजुला के बाद और प्रियदर्शिनी से पहले तेलुगु अभिनेता कृष्णा और इंदिरा के पाँच बच्चों में से चौथे। उनका परिवार आंध्र प्रदेश के गुंटूर जिले की बुरीपलेम से है। बाबू ने अपना बचपन ही ज़्यादातर मद्रास में अपनी नानी दुर्गम्मा और अपने परिवार के बाकी लोगों के देखरेख में बिताया। उन्होंने सेंट बेनेडिक्ट की Anglo Indian higher secondary school Chennai में शिक्षा प्राप्त की थी। उन्होंने लोयोला कॉलेज चेन्नई से वाणिज्य में स्नातक की डिग्री प्राप्त की। उन्होंने कहा कि वह तेलुगु पढ़ने और लिखने में असमर्थ थे और अपनी फिल्मों को डबिंग चरण के दौरान उनकी निर्देशक के द्वारा दिए गए शब्दों को याद करते थे। उन्नीस सौ निन्यानवे में बाबू ने के राघवेंद्र राव के द्वारा निर्देशित और प्रीति जिंटा की सह अभिनीत रोमांटिक कॉमेडी राजकुमारुडु के साथ मुख्य भूमिका के रूप में अपनी शुरुआत की। फिल्म व्यावसायिक के रूप से सफल रही और लोग उन्हें प्राण शीर्षक से बुलाने लगे। फिल्म को 80 स्क्रीनों में 50 दिन और चौवालीस स्क्रीनों में सौ दिनों तक चलाया गया था। राजकुमारुडु ने आंध्र प्रदेश से दस से इक्यावन करोड़ का हिस्सा एकत्र किए। इसे हिंदी में प्रिंस नंबर एक और तमिल में कथल की वेनिला के रूप में डब किया गया था। फिल्म को फिर से डब किया गया और जनवरी 2017 के दौरान इवान ओरिकु ओरुकु थुनिचलकरन के रूप में तमिल में नाटक के रूप से रिलीज किया गया था। अपनी प्रदर्शन के लिए उन्हें पुरुष प्रावधान के लिए नंदी पुरस्कार मिला। उन्होंने अगले वर्ष दो फिल्मों अभिनय किया, युवराजू और वामसी। बॉक्स ऑफिस पर उनके खराब प्रदर्शन के बाद उन्होंने कृष्णा वामसी की मुरारी 2001 में अभिनय किया। उन्होंने मुरारी को अपने करियर की एक महत्वपूर्ण फिल्म माना और इसमें उन्होंने जो मुख्य भूमिका निभाई वह उसकी पसंदीदा फिल्मों से एक थी। असफल सत्यापन मुरारी एक व्यावसायिक सफलता थी और उन्हें नंदी स्पेशल ज्यूरी पुरस्कार से सम्मानित किया गया। और सर्वश्रेष्ठ अभिनेता तेलुगु के लिए फिल्म फेयर पुरस्कार के लिए अपना अब पहले ही नामांकन के अलावा। हालांकि उनकी 2002 की रिलीज डॉकन डोंगा और बॉबी ने बॉक्स ऑफिस पर खराब प्रदर्शन किया। पूर्व में उनकी प्रदर्शन उन्हें अपना दूसरा नंदी स्पेशल जूरी की पुरस्कार दिलाया। और ही 2003 में बाबू की दो फिल्में रिलीज हुई, जिनमें से पहले गुणशेखर की आलोचना गुणशेखर की ओकाडू सह अभिनीत भूमिका चावल थी, जो बॉक्स ऑफिस पर 25-30 करोड़ की कमाई करने वाली साल की सबसे अधिक कमाई करने वाली तेलुगु फिल्म बन गई। उन्होंने फिल्म में अपनी प्रदर्शन के लिए अभिनेता तेलुगु के लिए अपना पहला फिल्म फेयर पुरस्कार जीता। अन्य रिलीज तेजा की निजाम निजाम सह अभिनीत रक्षिता थी। फिल्म को तेलुगु सिनेमा में डॉल्बी आई ई एक्स के सराउंड की सिस्टम शुरू करने के लिए जाना जाता है। हालांकि फिल्म एक व्यावसायिक की विफलता थी। बाबू को फिल्म में उनकी प्रदर्शन के लिए समीक्षक से प्रशंसा मिली कि विजय लक्ष्मी ने उन्हें फिल्म की दूसरी छमाही देखने का एकमात्र के कारण बताया, जिसे उन्होंने प्रतिशोध की एक नियमित कहानी कहा। उन्होंने फिल्म में अपने प्रदर्शन के लिए अभिनेता के लिए अपना पहला नंदी पुरस्कार जीता। साथ ही अभिनेता तेलुगु के लिए फिल्म फेयर अवार्ड के लिए अपना तीसरा नामांकन भी जीता। 2004 में मंजुला ने अपनी अगली फिल्म नानी की निर्माण किया, जिसका निर्देशन एस सूर्या ने किया, जिसमें अमीषा पटेल ने अभिनय किया, जबकि इसके साथ शूट किया गए तमिल संस्करण न्यू के न्यू में एक अलग कलाकार की भूमिका व्यावसायिक रूप से सफल साबित हुई। नानी बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप रही। गैर प्राथमिक शोध की आवश्यकता उन्हें अपनी अगली फिल्म में उनकी प्रदर्शन के लिए तीसरा नंदी स्पेशल जूरी अवार्ड मिला। अर्जुन गुणशेखर के द्वारा निर्देशित और रमेश के द्वारा निर्मित उन्होंने त्रिविक्रम श्रीनिवास की अथाडु 2005 में सह अभिनीत तुषा कृष्णा में अभिनय करना चुना, जिसकी सीक्वल को 2002 में नानी और अर्जुन के निर्माण से पहले ही मजदूरी और अर्जुन के निर्माण से पहले मजदूरी दे दी गई थी और प्राथमिक की शोध। यह साल की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्मों से एक बनकर उभरी। फिल्म बाबू के करियर के लिए प्रमुख ही बढ़ावा साबित हुई, क्योंकि उन्हें किराए की हत्यारों को भूमिका में अपने प्रदर्शन के लिए अभिनेता के लिए अपना दूसरी नंदी पुरस्कार प्राप्त करने के अलावा अभिनेता तेलुगु के लिए फिल्म फेयर पुरस्कार के लिए अपना चौथा नामांकन प्राप्त हुआ।
फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर 22 करोड़ का हिस्सा एकत्र किए ने इसे तीन से पच्चीस पाँच की रेटिंग दी और उल्लेख किया कि महेश बाबू पेशेवर हत्यारों के रूप में स्टाइलिश की और शानदार है। इसके बाद उन्होंने 2006 में फिल्म पोकिरी के लिए पुरी जगन्नाथ के साथ सहयोग किया कि जिसे जगन्नाथ और मंजुला ने संयुक्त रूप से निर्मित किया था। 10 करोड़ के बजट पर बनी छः महीने के भीतर शूट की गई। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर छियासठ करोड़ से अधिक की कमाई की और अपने रन के अंत तक अब तक की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली तेलुगु फिल्म बन गई। बेहतर शोध की आवश्यकता इसे दुबई में आयोजित सातवें आईफा पुरस्कारों में प्रदर्शित किया गया था। उन्हें अपने प्रदर्शन के लिए उच्च प्रशंसा मिली। द हिंदू की वाई सुनीता चौधरी ने कहा कि महेश का पोकिरी में प्रदर्शन ने उन्हें आसानी से एक स्टार की शीर्षक को पुनर्प्राप्त करने की अनुमति दी, जो देर से उनके संगीत करियर विकल्पों पर हावी हो गया। उन्होंने फिल्म में अपने प्रदर्शन के लिए अभिनेता तेलुगु के लिए अपना दूसरा फिल्मफेयर पुरस्कार जीता। उसी वर्ष त्रिशा की सह अभिनीत उनकी अगली फिल्म सैनिककुडु रिलीज हुई, लेकिन बहुत अधिक प्रचार के बावजूद यह बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप रही। और अगले वर्ष बाबू ने अमृता राव की सह अभिनीत फिल्म अतिथि में अभिनय किया, जिसे उनका तेलुगु डेब्यू हुआ। फिल्म का निर्माण महेश बाबू की भाई राम मिश्र ने किया था। यूटीवी मोशन पिक्चर्स ने फिल्म की वितरण अधिकारों को अठारह से पाँच करोड़ में हासिल कर लिया, जो इसका पहला तेलुगु फिल्म उगम बन गया। दो से आठ में बाबू ने त्रिविक्रम श्रीनिवास की द्वारा निर्देशित फिल्म जलसा के अली जलसा के लिए आवाज़ दी। अतिथि की रिहाई के बाद बाबू ने फिल्म में सात महीने का ब्रेक लिया। दो महीने बाद उन्होंने खालिजा पर हस्ताक्षर किए, लेकिन कई देरी के कारण ब्रेक को अनायास ही दो साल के लिए बढ़ा दिया गया। इसी दौरान बाबू की दादी और उनकी पत्नी नर्मदा के माता पिता का देहांत हो गया। कृष्णा बाबू के करियर को लेकर चिंतित थे, क्योंकि फिल्म की शूटिंग में इतने लंबे समय से देरी हो रही थी। गैर प्राथमिक की शोध और आवश्यकता रिलीज होने पर खलेज को आलोचकों से मिश्रित समीक्षाएं मिली और यह हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउथ की सुपरस्टार महेश बाबू की करियर की सबसे बड़ी मूवी जिसका नाम है sarileru neekevvaru. तो दोस्तों, अगर आप भी महेश बाबू के फ़ैन हो और अगर आप sarileru neekevvaru movie को देखना चाहते हो और साथ ही साथ इस मूवी को budget and box office collection को जानना चाहते हो तो इस वीडियो में अंत तक जरूर बने रहिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन दबाना नाम भी ना भूलिएगा। sarileru neekevvaru अनुवाद कोई भी आपसे मेल नहीं खा सकता है। एक 2020 की भारतीय तेलुगु भाषा की एक्शन कॉमेडी फ़िल्म है, जिसे अनिल रविपुडी ने लिखा और निर्देशित किया है। यह त्रिविक्रम क्रिएशंस जी महेश बाबू की इंटरटेनमेंट और ए के इंटरटेनमेंट्स और के द्वारा निर्मित है। फ़िल्म में महेश बाबू, रश्मिका मंदाना और विजय शांति है, जबकि प्रकाश राज और राजेंद्र प्रसाद की सहायक भूमिकाएँ निभाती है। देवी त्रिप्रसाद ने संगीत तैयार किया है, जबकि आर रत्नावेलु ने छायांकन संभाला है। उत्पादन 31 मई 2019 को हैदराबाद में शुरू हुई। शूटिंग की 5 जुलाई 2019 को कश्मीर में शुरू हुई और नवंबर 2019 की मध्य तक चली। फ़िल्म 11 जनवरी 2020 को संक्रांति के साथ दुनिया भर में बीस दो से पचास स्क्रीन पर रिलीज़ हुई। पचहत्तर करोड़ के बजट पर निर्मित रिलीज़ होने पर इसे अपनी हास्य प्रदर्शन, सिनेमैटोग्राफी और एक्शन दृश्यों के लिए प्रशंसा मिली, लेकिन आलोचना का उद्देश्य पटकथा, कहानी और अत्यधिक की लंबाई थी और फ़िल्म की व्यावसायिक रूप से सफल रही और फ़िल्म से अधिक की कमाई की। एक से छियानवे करोड़, एक से छियानवे करोड़ दुनिया भर में बॉक्स ऑफ़िस पर ट्रेनिंग की पोर्टल के box office, portal box office पर मोजो के अनुसार फ़िल्म ने दुनिया भर में मिलियन की कमाई की है। अजय कृष्णा भारतीय सेना की पैरा एस एफ़ में एक मेजर, जहाँ अजय नाम का एक अन्य व्यक्ति उनकी रेजिमेंट पैराशूट रेजिमेंट में शामिल होता है। बजाओ बचाव अभियान में गोलीबारी के दौरान अजय गंभीर रूप से घायल हो जाता है। अजय की ब्रिगेडियर की अजय कृष्णा और उनके सहयोगी शिव प्रसाद को यह खबर अजय के परिवार को यह सुनिश्चित करने के लिए भेजती है कि अजय की बहन की शादी की तैयारियों में बाधा न आए। एक ट्रेन में कुरनूल के रास्ते में वे संस्कृति से मिलती है, जो एक चिड़चिड़ी हास्य लड़की है। संस्कृति अजय कृष्णा को देखती है और उसके प्यार में पड़ जाती है। वह आसमानिया के रूप से अजय को प्रभावित करने की कोशिश करती है, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं हुआ। कुरनूल में विधायक येदुला नागेंद्र से बचने के लिए अजय की मां भारती अपने परिवार के साथ छिप गई। जब वे नागेंद्र के आदमियों के द्वारा पकड़े जाते हैं, जो उन्हें जान से मारने की धमकी देते हैं, तो अजय कृष्णा आते हैं और आदमियों को यह चेतावनी देते हुए पीटते हैं कि वह नागेंद्र के साथ भी वैसा ही व्यवहार करेंगे। नागेंद्र का मुख्य गुर्गा नागेंद्र को यह बात बताता है कि इस बीच भारती ने अजय कृष्णा को बताया कि उसने अपने भाई के बेटे की हत्या की योजना बनाने के लिए नागेंद्र के खिलाफ मामला दर्ज किया था, जिसे आत्महत्या के रूप में दिखाया गया था। जब नागेंद्र ने उसे केस वापस लेने की धमकी दी तो वह अपने ही बात पर अड़ी रही। नतीजतन भारती को परीक्षा के पेपर लीक करने के आरोप में कॉलेज से निलंबित कर दिया गया था। निलंबित कर दिया जाता है और उसकी बेटी की शादी टूट जाती है। अजय कृष्णा भारती साथ नागेंद्र के घर के लिए निकालते हैं और उसे चुनौती देते हैं कि यह कहते हुए कि वह उसे एक जिम्मेदार नागरिक में बदल देगा, उसे सभी सबूत लाने के बाद आत्मसमर्पण करवाएगा। अजय कृष्णा को पता चलता है कि नागेंद्र एक सरकारी अधिकारी रामकृष्णा के माध्यम से एक घोटाले की शामिल है, जिसने एक बैंक अधिकारी भारती भाई के बेटे के साथ मिलकर एक तकनीकी विशेषज्ञ की मदद से घोटाले को उजागर करने की कोशिश की, जो नागेंद्र की टेक्नोलॉजी की जिसकी स्थापना की गई थी में काम करता है। नागेंद्र के द्वारा अपने घोटाले चला रहा है। और उसी समय अजय कृष्णा ने उसी व्यक्ति के साथ करती है बेटी की शादी की फिर से व्यवस्था की। इस बीच की अजय को मृत्यु कर दिया जाता है और अजय कृष्णा शादी के बाद परिवार को सूचित करता है। अपना अंतिम संस्कार करने के बाद अजय कृष्णा को और प्रसाद कश्मीर लौटने का फैसला करते हैं, जबकि अजय कृष्णा भी बीच बीच में संस्कृति का प्रस्ताव को स्वीकार कर लेती है। सबूत इकट्ठा करने के बावजूद अजय कृष्णा नागेंद्र को जेल में जाने से बचाते हैं, क्योंकि वह जेल से छूटने और अपनी भ्रष्ट की गतिविधियों को फिर से शुरू करने के लिए सहानुभूति का इस्तेमाल कर सकती है। इसके बजाय अजय कृष्णा नागेंद्र से कहती है कि उन्हें भारतीय सेना में नियुक्त किया गया है ताकि वे अनुशासित रहे और उसके बाद एक ईमानदार जीवन जी सके। तीन महीने बाद नागेंद्र एक सुधारित नेता है जो अनुशासन में विश्वास करता है और सभी का सम्मान करता है और अजय कृष्णा संस्कृति से शादी कर रहा है। कई अटकलों के बाद महेश बाबू को sarileru neekevvaru नाम की फिल्म की मुख्य नाटक के नायक के रूप में घोषित किया गया था। फिल्म का उद्घाटन समारोह 31 मई 2019 को आयोजित किया गया था। रश्मिका मंदाना को महेश बाबू के साथ फिल्म में प्रमुख की महिला की भूमिका निभाने के लिए साइन किया गया था। इस फिल्म के लिए विजय शांति को साइन किया गया था कि जिसने तेरह साल बाद उनकी वापसी की तमन्ना को एक पार्टी गीत के लिए साइन किया गया था। यह फिल्म कई वर्षों के बाद फिल्मों में संगीता और बंदला की गणेश की वापसी की भी प्रतीक है। फिल्म पहला शेड्यूल पाँच जुलाई से 20 जुलाई 2019 तक कश्मीर में शूट किया गया था। दूसरे शेड्यूल के लिए रामोजी फिल्म सिटी में 40 मिलियन की अनुमानित लागत से कोडारेडी ब्रोजू के एक ही प्रतिकृत सेट का निर्माण किया गया था।
8 नवंबर 2019 को केरल शेड्यूल के साथ फ़िल्म का टॉकी भाग समाप्त हो गया। और टॉकी भाग समाप्त हो गया। फ़िल्म की उपग्रह अधिकार जेमिनी टीवी को बेचे गए, जिसने 25 मार्च 2020 को उगादी की पूर्व संध्या पर पहली बार इसका प्रीमियर किया और अपनी पहली टेलीविज़न प्रीमियर फ़िल्म में तेईस चार की टीआरपी दर्ज की। फ़िल्म की डिजिटल अधिकार अमेज़न प्राइम वीडियो के द्वारा अधिग्रहित किए गए थे और 1 मार्च 2020 से स्ट्रीमिंग के लिए उपलब्ध कराए गए थे। फ़िल्म को डब किया गया है और 2020 में इवानुकु को सरियाना के आई इलुई के रूप में तमिल में रिलीज़ किया गया। तमिल संस्करण को तमिलनाडु के बीस दो सौ से अधिक सिनेमाघरों में रिलीज़ किया गया था। पंद्रह अगस्त 2022 को सरिलेरू शीर्षक वाले हिंदी डब संस्करण के सीधा premiere gold mines TV channel पर किया गया था। फ़िल्म को कन्नड़ में मेजर अजय कृष्णा और मलयालम में कृष्णा के रूप में भी डब और रिलीज़ किया गया था। और टाइम्स ऑफ़ इंडिया की समीक्षक निशिता नयपति ने फ़िल्म को 35 स्टार रेट किए और कहा कि sarileru neekevvaru में निश्चित रूप से इसकी क्षण है, लेकिन अनिल रविपुडी की फूली हुई कथा जो बहुत कठिन प्रयास करती है। प्रदर्शनों पर नयापति ने कहा कि बाबू ने विजय शांति की भूमिका की सराहना करते हुए एक ऐसे व्यक्ति की भूमिका निभाने की अच्छा काम किया जो देश की सेवा करेगा, चुटकुले सुनाएगा और रक्षा करेगा। उसने महसूस किया कि डीएसपी की संगीत ठीक था और राम लक्ष्मण की कार्रवाई औसत थी, लेकिन रत्नावेलु की सिनेमैटोग्राफी दुर्भाग्य से सब पर वीएफएक्स की शॉट्स के द्वारा भारी पड़ गई। इंडियन टुडे की संपादक जाननी ने जाननी के ने फ़िल्म को 25 स्टार और लिखा, महेश बाबू की फ़िल्म पूरी तरह से निराशाजनक है। उसने कहा कि पटकथा अलग अलग कहानियों से भरी हुई है जो एक साथ मजबूर है। जाननी ने फ़िल्म में नकली बलात्कार के दोषियों की दोषियों को भी आलोचना की। बलात्कार के नकली दोषियों में नायिका की मां को शामिल करने की दुस्साहस को भुलाया जाना चाहिए, उन्होंने कहा। फ़र्स्ट पोस्ट की संपादक हेमंत कुमार ने फ़िल्म को तीन से पच्चीस पाँच स्टार रेटिंग दी और कहा, महेश बाबू ने अनिल रविपुडी की वीरता और कॉमेडी को बेहतरीन मिश्रण में इसे हिट किया। द इंडियन एक्सप्रेस के लिए एक समीक्षा में मनोज कुमार ने फ़िल्म को रेट किया, फ़िल्म को पैंतीस पाँच स्टार दिए और लिखा, Mahesh Babu science in mind की ब्रेडिंग पॉपकॉर्न फेयर सिफी ने फ़िल्म को पैंतीस दिया और इसे एक कमर्शियल एक्शन एंटरटेनर कहा। द हिंदू की संगीता देवी ने लिखा कि महेश बाबू की फ़िल्म आंशिक रूप से मनोरंजक मिश्रित बैग है, एक पूर्ण मनोरंजन की भूमिका में है। और गल्फ की न्यूज़ की नागार्जुन राव ने महसूस किया कि महेश बाबू के पास देने के लिए कुछ भी नहीं है और उद्धृत किया कि एक आर्मी मेजर की कहानी कथानक को खो देती है और बेहुदा कॉमेडी में बदल जाती है। रश्मिका के बारे में जितना कम कहा जाए उतना बेहतर है। महेश की दूषित और उसके मुहावरे नीकु अर्थम आटुंडा है। sarileru neekevvaru ने पहले दिन कुल छह सौ अस्सी मिलियन की कमाई की। कमाई की। दुनिया भर में महेश बाबू के पिछले सर्वश्रेष्ठ महर्षि पाँच सौ नब्बे मिलियन की सकल कमाई की उच्च पछाड़ की दिया। फ़िल्म ने तीन दिनों में एक मिलियन से और दस दिनों में दो मिलियन की कमाई की। पचास दिनों के चलने पर बाद फ़िल्म ने दुनिया भर के बॉक्स ऑफ़िस पर दो मिलियन से अधिक की कमाई की। सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली, सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली तेलुगु फ़िल्मों से एक बन गई। और तेलुगु भाषी के राज्यों आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में फ़िल्म ने पहले दिन तीन से सत्ताईस सात मिलियन का हिस्सा एकत्र किए। दस दिनों में तेलुगु राज्यों में एक अरब से सबसे से अधिक शेयर एकत्रित करना। यूएसए के बॉक्स ऑफ़िस पर फ़िल्म ने प्रीमियर शो के माध्यम से सात सौ उनसठ एकत्र किए। पहले दिन फ़िल्म ने ऑस्ट्रेलियाई में दो सौ छत्तीस, सात सौ चौवन ऑस्ट्रेलियाई डॉलर, न्यूजीलैंड में बीस से सात सौ सत्तावन न्यूजीलैंड डॉलर और यूनाइटेड किंगडम में पचपन दो सौ चौंतीस पाउंड की कमाई की और दो दिनों में फ़िल्म ने संयुक्त राज्य अमेरिका में एक सौ इकतीस मिलियन अमेरिकी डॉलर की कमाई की। तीन दिनों में फ़िल्म ने कनाडा से चार सौ चौवन, चार सौ सत्तावन, यूएस से छः सौ चौबीस, नौ सौ चौहत्तर, ग्यारह से इक्यावन मिलियन और यूके से छः सौ उनासी, छः सौ इक्यावन मिलियन की कमाई की। नौ दिनों में फ़िल्म ने यूएस से मिलियन एक से बयालीस, इक्कीस मिलियन ऑस्ट्रेलिया से तीन से उनचालीस, दो सौ अड़सठ, एक से एक मिलियन यूके से छियानवे, दो से अठारह, आठ से अट्ठासी मिलियन और न्यूजीलैंड से पाँच से छियासठ, एक से छियासठ मिलियन की कमाई की और इसने संयुक्त राज्य अमेरिका में मिलियन को पार कर लिया। और त्रिमूर्तुलु और भारत आने नैनो के बाद महेश बाबू को करियर में मिलियन एकत्र करने वाली तीसरी फ़िल्म बन गई। और घट्टामनेनी महेश बाबू का जन्म 9 अगस्त उन्नीस सौ पचहत्तर को मद्रास, अब चेन्नई, तमिलनाडु, भारत में एक तेलुगु भाषी परिवार में हुआ था। वह रमेश बाबू प्रजापति और मंजुला के बाद और प्रियदर्शिनी से पहले तेलुगु अभिनेता कृष्णा और इंदिरा के पाँच बच्चों में से चौथे। उनका परिवार आंध्र प्रदेश के गुंटूर ज़िले की बुरीपलेम से है। बाबू ने अपना बचपन ही ज़्यादातर मद्रास में अपनी नानी दुर्गम्मा और अपने परिवार के बाकी लोगों के देखरेख में बिताया।
उन्होंने सेंट बेडे की Anglo Indian higher secondary school Chennai में शिक्षा प्राप्त की थी। उन्होंने लोयोला कॉलेज चेन्नई से वाणिज्य में स्नातक की डिग्री प्राप्त की। उन्होंने कहा कि वह तेलुगु पढ़ने और लिखने में असमर्थ थे और अपनी फिल्मों को डबिंग चरण के दौरान उनकी निर्देशन के द्वारा दिए गए शब्दों को याद करते थे। उन्नीस सौ निन्यानवे में बाबू ने के राघवेंद्र राव के द्वारा निर्देशित और प्रीति जिंटा की सह अभिनीत रोमांटिक कॉमेडी राजकुमारुडु के साथ मुख्य भूमिका के रूप में अपनी शुरुआत की। फिल्म व्यावसायिक के रूप से सफल रही और लोग उन्हें प्राण शीर्षक से बुलाने लगे। फिल्म को अस्सी स्क्रीनों में पचास दिन और चौवालीस स्क्रीनों में सौ दिनों तक चलाया गया था। राजकुमारुडु ने आंध्र प्रदेश से दस से इक्यावन करोड़ का हिस्सा एकत्र किए। इसे हिंदी में प्रिंस नंबर एक और तमिल में कथल की वेनिला के रूप में डब किया गया था। फिल्म को फिर से डब किया गया और जनवरी 2017 के दौरान इवान ओरिकु ओरुकु थुनिचलकरन के रूप में तमिल में नाटक के रूप से रिलीज किया गया था। अपनी प्रदर्शन के लिए उन्हें पुरुष प्रावधान के लिए नंदी पुरस्कार मिला। उन्होंने अगले वर्ष दो फिल्मों अभिनय किया, युवराजू और वामसी। बॉक्स ऑफिस पर उनके खराब प्रदर्शन के बाद उन्होंने कृष्णा वामसी की मुरारी 2001 में अभिनय किया। उन्होंने मुरारी को अपने करियर की एक महत्वपूर्ण फिल्म माना और इसमें उन्होंने जो मुख्य भूमिका निभाई वह उसकी पसंदीदा फिल्मों से एक थी। असफल सत्यापन मुरारी एक व्यावसायिक सफलता थी और उन्हें नंदी स्पेशल ज्यूरी पुरस्कार से सम्मानित किया गया। और सर्वश्रेष्ठ अभिनेता तेलुगु के लिए फिल्म फेयर पुरस्कार के लिए अपना अब पहले ही नामांकन के अलावा हालांकि उनकी 2002 की रिलीज डॉकन डोंगा और बॉबी ने बॉक्स ऑफिस पर खराब प्रदर्शन किया। पूर्व में उनकी प्रदर्शन उन्हें अपना दूसरा नंदी स्पेशल ज्यूरी की पुरस्कार दिलाया। और ही 2003 में बाबू की दो फिल्मों रिलीज हुई, जिनमें से पहले गुणशेखर की आलोचना गुणशेखर की ओकाडू सह अभिनीत भूमिका चावल थी, जो बॉक्स ऑफिस पर 25-30 करोड़ की कमाई करने वाली साल की सबसे अधिक कमाई करने वाली तेलुगु फिल्म बन गई। उन्होंने फिल्म में अपनी प्रदर्शन के लिए अभिनेता तेलुगु के लिए अपना पहला फिल्म फेयर पुरस्कार जीता। अन्य रिलीज तेजा की निजाम निजाम सह अभिनीत रक्षिता थी। फिल्म को तेलुगु सिनेमा में डॉल्बी आई ई एक्स के सराउंड की सिस्टम शुरू करने के लिए जाना जाता है। हालांकि फिल्म एक व्यावसायिक की विफलता थी। बाबू को फिल्म में उनकी प्रदर्शन के लिए समीक्षक से प्रशंसा मिली कि विजय लक्ष्मी ने उन्हें फिल्म की दूसरी छमाही देखने का एकमात्र के कारण बताया, जिसे उन्होंने प्रतिशोध की एक नियमित कहानी कहा। उन्होंने फ़िल्म में अपने प्रदर्शन के लिए अभिनेता के लिए अपना पहला नंदी पुरस्कार जीता। साथ ही अभिनेता तेलुगु के लिए फ़िल्म फेयर अवार्ड के लिए अपना तीसरा नामांकन भी जीता। 2004 में मंजुला ने अपनी अगली फ़िल्म नानी की निर्माण किया, जिसका निर्देशन एस सूर्या ने किया, जिसमें अमीषा पटेल ने अभिनय किया, जबकि इसके साथ शूट किया गए तमिल संस्करण न्यू के न्यू में एक अलग कलाकार की भूमिका व्यावसायिक रूप से सफल साबित हुई। नानी बॉक्स ऑफ़िस पर फ्लॉप रही। गैर प्राथमिक शोध की आवश्यकता उन्हें अपनी अगली फ़िल्म में उनकी प्रदर्शन के लिए तीसरा नंदी स्पेशल जूरी अवार्ड मिला। अर्जुन गुणशेखर के द्वारा निर्देशित और रमेश के द्वारा निर्मित उन्होंने त्रिविक्रम श्रीनिवास की अथाडु 2005 में सह अभिनीत तुषा कृष्णा में अभिनय करना चुना, जिसकी स्क्रिप्ट को 2002 में नानी और अर्जुन के निर्माण से पहले ही मंजूरी और अर्जुन के निर्माण से पहले मंजूरी दे दी गई थी और प्राथमिक की शोध। यह साल की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फ़िल्मों से एक बनकर उभरी। फ़िल्म बाबू के करियर के लिए प्रमुख ही बढ़ावा साबित हुई, क्योंकि उन्हें किराए की हत्यारों को भूमिका में अपने प्रदर्शन के लिए अभिनेता के लिए अपना दूसरी नंदी पुरस्कार प्राप्त करने के अलावा अभिनेता तेलुगु के लिए फिल्मफेयर पुरस्कार के लिए अपना चौथा नामांकन प्राप्त हुआ। फ़िल्म ने बॉक्स ऑफ़िस पर 22 करोड़ का हिस्सा एकत्र किए ने इसे तीन से पच्चीस पाँच की रेटिंग दी और उल्लेख किया कि महेश बाबू पेशेवर हत्यारों के रूप में स्टाइलिश की और शानदार है। इसके बाद उन्होंने 2006 में फ़िल्म पोकिरी के लिए पुरी जगन्नाथ के साथ सहयोग किया कि जिसे जगन्नाथ और मंजुला ने संयुक्त रूप से निर्मित किया था। 10 करोड़ के बजट पर बनी छः महीने के भीतर शूट की गई। इस फ़िल्म ने बॉक्स ऑफ़िस पर छियासठ करोड़ से अधिक की कमाई की और अपने रन के अंत तक अब तक की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली तेलुगु फ़िल्म बन गई। बेहतर शोध की आवश्यकता इसे दुबई में आयोजित सातवें आईफा पुरस्कारों में प्रदर्शित किया गया था। उन्हें अपने प्रदर्शन के लिए उच्च प्रशंसा मिली। द हिंदू की वाई सुनीता चौधरी ने कहा कि महेश का पोकिरी में प्रदर्शन ने उन्हें आसानी से एक स्टार के शीर्षक को पुनर्प्राप्त करने की अनुमति दी, जो देर से उनके संगीत करियर विकल्पों पर हावी हो गया। उन्होंने फ़िल्म में अपने प्रदर्शन के लिए अभिनेता तेलुगु के लिए अपना दूसरा फिल्मफेयर पुरस्कार जीता। उसी वर्ष त्रिशा की सह अभिनीत उनकी अगली फ़िल्म सैनिककुडु रिलीज़ हुई, लेकिन बहुत अधिक प्रचार के बावजूद यह बॉक्स ऑफ़िस पर फ्लॉप रही।
और अगले वर्ष बाबू ने अमृता राव की सह अभिनीत फ़िल्म अतिथि में अभिनय किया, जिसे उनका तेलुगु डेब्यू हुआ। फ़िल्म का निर्माण महेश बाबू की भाई राम मिश्र ने किया था। यूटीवी मोशन पिक्चर्स ने फ़िल्म की वितरण अधिकारों को अठारह से पाँच करोड़ में हासिल कर लिया, जो इसका पहला तेलुगु फ़िल्म उगम बन गए। दो से आठ में बाबू ने त्रिविक्रम श्रीनिवास की द्वारा निर्देशित फ़िल्म जलसा के अली जलसा के लिए आवाज़ दी। अतिथि की रिहाई के बाद बाबू ने फ़िल्म में सात महीने का ब्रेक लिया। दो महीने बाद उन्होंने खालेजा पर हस्ताक्षर किए, लेकिन कई देरी के कारण ब्रेक को अनायास ही दो साल के लिए बढ़ा दिया गया। इसी दौरान बाबू की दादी और उनकी पत्नी नर्मदा के माता पिता का देहांत हो गया। कृष्णा बाबू के करियर को लेकर चिंतित थे, क्योंकि फ़िल्म की शूटिंग में इतने लंबे समय से देरी हो रही थी। गैर प्राथमिक किशोर और आवश्यकता रिलीज़ होने पर खलेज को आलोचकों से मिश्रित समीक्षाएँ मिली और यह हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउथ की सुपरस्टार महेश बाबू के करियर की सबसे बड़ी मूवी जिसका नाम है sarileru neekevvaru. तो दोस्तों, अगर आप भी महेश बाबू के फ़ैन हो और अगर आप sarileru neekevvaru movie को देखना चाहते हो और साथ ही साथ इस मूवी को budget and box office collection को जानना चाहते हो तो इस वीडियो में अंत तक ज़रूर बने रहिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन दबाना नाम भी ना भूलिएगा। sarileru neekevvaru अनुवाद कोई भी आपसे मेल नहीं खा सकता है। एक 2020 की भारतीय तेलुगु भाषा की एक्शन कॉमेडी फ़िल्म है, जिसे अनिल रविपुडी ने लिखा और निर्देशित किया है। यह त्रिविक्रम क्रिएशंस जी महेश बाबू की इंटरटेनमेंट और ए के इंटरटेनमेंट्स और के द्वारा निर्मित है। फ़िल्म में महेश बाबू, रश्मिका मंदाना और विजय शांति है, जबकि प्रकाश राज और राजेंद्र प्रसाद की सहायक भूमिकाएँ निभाती है। देवी श्री प्रसाद ने संगीत तैयार किया है, जबकि आर रत्नावेलु ने छायांकन संभाला है। उत्पादन 31 मई 2019 को हैदराबाद में शुरू हुई। शूटिंग की 5 जुलाई 2019 को कश्मीर में शुरू हुई और नवंबर 2019 की मध्य तक चली। फ़िल्म 11 जनवरी 2020 को संक्रांति के साथ दुनिया भर में बीस दो से पचास स्क्रीन पर रिलीज़ हुई। पचहत्तर करोड़ के बजट पर निर्मित रिलीज़ होने पर इसे अपनी हास्य प्रदर्शन, सिनेमैटोग्राफी और एक्शन दृश्यों के लिए प्रशंसा मिली, लेकिन आलोचना का उद्देश्य पटकथा, कहानी और अत्यधिक की लंबाई थी और फ़िल्म की व्यावसायिक रूप से सफल रही और फ़िल्म से अधिक की कमाई की।
एक से छियानवे करोड़, एक से छियानवे करोड़ दुनिया भर में बॉक्स ऑफिस पर ट्रेनिंग की पोर्टल के box office portal box office पर मोजो के अनुसार फिल्म ने दुनिया भर में मिलियन की कमाई की है। अजय कृष्णा भारतीय सेना की पैरा एसएफ में एक मेजर, जहां अजय नाम का एक अन्य व्यक्ति उनकी रेजिमेंट पैराशूट रेजिमेंट में शामिल होता है। बचाव बचाव अभियान में गोलीबारी के दौरान अजय गंभीर रूप से घायल हो जाता है। अजय की ब्रिगेडियर की अजय कृष्णा और उनके सहयोगी शिव प्रसाद को यह खबर अजय के परिवार को यह सुनिश्चित करने के लिए भेजती है कि अजय की बहन की शादी की तैयारियों में बाधा न आए। एक ट्रेन में कुरनूल के रास्ते में वे संस्कृति से मिलती है, जो एक चिड़चिड़ी हास्य लड़की है। संस्कृति अजय कृष्णा को देखती है और उसके प्यार में पड़ जाती है। वह आसमानिया के रूप से अजय को प्रभावित करने की कोशिश करती है, लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ। कुरनूल में विधायक येदुला नागेंद्र से बचने के लिए अजय की मां भारती अपने परिवार के साथ छिप गई। जब वे नागेंद्र के आदमियों के द्वारा पकड़े जाते हैं जो उन्हें जान से मारने की धमकी देते हैं, तो अजय कृष्णा आते हैं और आदमियों को यह चेतावनी देते हुए पीटते हैं कि वह नागेंद्र के साथ भी वैसा ही व्यवहार करेंगे। नागेंद्र का मुख्य गुरुंगा नागेंद्र को यह बात बताता है कि इस बीच भारती ने अजय कृष्णा को बताया कि उसने अपने भाई के बेटे की हत्या की योजना बनाने के लिए नागेंद्र के खिलाफ मामला दर्ज किया था, जिसे आत्महत्या के रूप में दिखाया गया था। जब नागेंद्र ने उसे केस वापस लेने की धमकी दी तो वह अपने ही बात पर अड़ी रही। नतीजतन भारती को परीक्षा के पेपर लीक करने के आरोप में कॉलेज से निलंबित कर दिया गया था। निलंबित कर दिया जाता है और उसकी बेटी की शादी टूट जाती है। अजय कृष्णा भारती साथ नागेंद्र के घर के लिए निकालते हैं और उसे चुनौती देते हैं कि यह कहते हुए कि वह उसे एक जिम्मेदार नागरिक में बदल देगा, उसे सभी सबूत लाने के बाद आत्मसमर्पण करवाएगा। अजय कृष्णा को पता चलता है कि नागेंद्र एक सरकारी अधिकारी रामकृष्णा की माध्यम से एक घोटाले की शामिल है, जिसने एक बैंक अधिकारी भारती भाई के बेटे के साथ मिलकर एक तकनीकी विशेषज्ञ की मदद से घोटाले को उजागर करने की कोशिश की, जो नागेंद्र की टेक्नोलॉजी की जिसकी स्थापना की गई थी में काम करता है। नागेंद्र के द्वारा अपने घोटाले चला रहा है।
और उसी समय अजय कृष्णा ने उसी व्यक्ति के साथ करती है बेटी की शादी की फिर से व्यवस्था की। इस बीच की अजय को मृत्यु कर दिया जाता है और अजय कृष्णा शादी के बाद परिवार को सूचित कर रहा है। अपना अंतिम संस्कार करने के बाद अजय कृष्णा को और प्रसाद कश्मीर लौटने का फैसला करते हैं, जबकि अजय कृष्णा भी बीच बीच में संस्कृति का प्रस्ताव को स्वीकार कर लेती है। सबूत इकट्ठा करने के बावजूद अजय कृष्णा नागेंद्र को जेल में जाने से बचाते हैं, क्योंकि वह जेल से छूटने और अपनी भ्रष्ट की गतिविधियों को फिर से शुरू करने के लिए सहानुभूति का इस्तेमाल कर सकती है। इसके बजाय अजय कृष्णा नागेंद्र से कहती है कि उन्हें भारतीय सेना में नियुक्त किया गया है ताकि वे अनुशासित रहे और उसके बाद एक ईमानदार जीवन जी सके। तीन महीने बाद नागेंद्र एक सुधारित नेता है जो अनुशासन में विश्वास करता है और सभी का सम्मान करता है और अजय कृष्णा संस्कृति से शादी कर रहा है। कई अटकलों के बाद महेश बाबू को sarileru neekevvaru नाम की फ़िल्म की मुख्य नाटक के नायक के रूप में घोषित किया गया था। फ़िल्म का उद्घाटन समारोह 31 मई 2019 को आयोजित किया गया था। रश्मिका मंदाना को महेश बाबू के साथ फ़िल्म में प्रमुख की महिला की भूमिका निभाने के लिए साइन किया गया था। इस फ़िल्म के लिए विजय शांति को साइन किया गया था कि जिसने तेरह साल बाद उनकी वापसी की तमन्ना को एक पार्टी गीत के लिए साइन किया गया था। यह फ़िल्म कई वर्षों के बाद फ़िल्मों में संगीता और बंदला की गणेश की वापसी की भी प्रतीक है। फ़िल्म पहला शेड्यूल पाँच जुलाई से 20 जुलाई 2019 तक कश्मीर में शूट किया गया था। दूसरे शेड्यूल के लिए रामोजी फ़िल्म सिटी में 40 मिलियन की अनुमानित लागत से कोडारेड्डी ब्रोजू के एक ही प्रतिकृत सेट का निर्माण किया गया था। 8 नवंबर 2019 को केरल शेड्यूल के साथ फ़िल्म का टॉकी भाग समाप्त हो गया। और टॉकी भाग समाप्त हो गया। फ़िल्म की उपग्रह अधिकार जेमिनी टीवी को बेचे गए, जिसने 25 मार्च 2020 को उगादी की पूर्व संध्या पर पहली बार इसका प्रीमियर किया और अपनी पहली टेलीविज़न प्रीमियर फ़िल्म में तेईस चार की टीआरपी दर्ज की। फ़िल्म की डिजिटल अधिकार अमेज़न प्राइम वीडियो के द्वारा अधिग्रहित किए गए थे और 1 मार्च 2020 से स्ट्रीमिंग के लिए उपलब्ध कराए गए थे। फ़िल्म को डब किया गया है और 2020 में इवानुकु को सरियाना के आई इलुई के रूप में तमिल में रिलीज़ किया गया। तमिल संस्करण को तमिलनाडु के बीस दो सौ से अधिक सिनेमाघरों में रिलीज़ किया गया था। पंद्रह अगस्त 2022 को सरिलेरू शीर्षक वाले हिंदी डब संस्करण के सीधा premiere gold mines TV channel पर किया गया था।
फ़िल्म को कन्नड़ में मेजर अजय कृष्णा और मलयालम में कृष्णा के रूप में भी डब और रिलीज़ किया गया था। और टाइम्स ऑफ़ इंडिया की समीक्षक निशिता नयपति ने फ़िल्म को 35 स्टार रेट किए और कहा कि sarileru neekevvaru में निश्चित रूप से इसकी क्षण है, लेकिन अनिल रविपुडी की फूली हुई कथा जो बहुत कठिन प्रयास करती है। प्रदर्शनों पर नयापति ने कहा कि बाबू ने विजय शांति की भूमिका की सराहना करते हुए एक ऐसे व्यक्ति की भूमिका निभाने की अच्छा काम किया जो देश की सेवा करेगा, चुटकुले सुनाएगा और रक्षा करेगा। उसने महसूस किया कि डीएसपी की संगीत ठीक था और राम लक्ष्मण की कार्रवाई औसत थी, लेकिन रत्नावेलु की सिनेमैटोग्राफी दुर्भाग्य से सब पर वीएफएक्स की शॉट्स के द्वारा भारी पड़ गई। इंडियन टुडे की संपादक जाननी ने जाननी के ने फ़िल्म को 25 स्टार और लिखा, महेश बाबू की फ़िल्म पूरी तरह से निराशाजनक है। उसने कहा कि पटकथा अलग अलग कहानियों से भरी हुई है जो एक साथ मजबूर है। जाननी ने फ़िल्म में नकली बलात्कार के दोषियों की दोषियों को भी आलोचना की। बलात्कार के नकली दोषियों में नायिका की मां को शामिल करने की दुस्साहस को भुलाया जाना चाहिए, उन्होंने कहा। फ़र्स्ट पोस्ट की संपादक हेमंत कुमार ने फ़िल्म को तीन से पच्चीस पाँच स्टार रेटिंग दी और कहा, महेश बाबू ने अनिल रविपुडी की वीरता और कॉमेडी को बेहतरीन मिश्रण में इसे हिट किया। द इंडियन एक्सप्रेस के लिए एक समीक्षा में मनोज कुमार ने फ़िल्म को रेट किया, फ़िल्म को पैंतीस पाँच स्टार दिए और लिखा, Mahesh Babu science in mind की ब्रेडिंग पॉपकॉर्न फेयर सिफी ने फ़िल्म को पैंतीस दिया और इसे एक कमर्शियल एक्शन एंटरटेनर कहा। द हिंदू की संगीता देवी ने लिखा कि महेश बाबू की फ़िल्म आंशिक रूप से मनोरंजक मिश्रित बैग है, एक पूर्ण मनोरंजन की भूमिका में है। और गल्फ की न्यूज़ की नागार्जुन राव ने महसूस किया कि महेश बाबू के पास देने के लिए कुछ भी नहीं है और उद्धृत किया कि एक आर्मी मेजर की कहानी कथानक को खो देती है और बेहुदा कॉमेडी में बदल जाती है। रश्मिका के बारे में जितना कम कहा जाए उतना बेहतर है। महेश की दूषित और उसके मुहावरे नीकु अर्थम आटुंडा है। sarileru neekevvaru ने पहले दिन कुल छह सौ अस्सी मिलियन की कमाई की। कमाई की। दुनिया भर में महेश बाबू के पिछले सत्रह महर्षि पाँच सौ नब्बे मिलियन की सकल कमाई की उच्च पछाड़ की दिया। फ़िल्म ने तीन दिनों में एक मिलियन से और दस दिनों में।